हेलो फ्रेंड, मैं सुप्रिया स्वागत करती हूँ आपका Dcodeexam में। फ्रेंड, आप लोग की लगातार डिमांड की current affairs का मैराथन स्टार्ट किया जाए, उसकी रिवीजन क्लास स्टार्ट की जाए, तो उसको ध्यान में रखते हुए हमारी संस्था यानी कि Dcodeexam ने current affairs को मैराथन को शुरुआत कर दी है, जिसमें हम लगभग एक साल के घटनाक्रम, उसमें भी खासकर जो इस वर्ष यानी कि 2021 के दौरान जितने भी घटना घटित हुई हैं और जहां से हमारे EXAM में प्रश्न पूछे जा सकते हैं, उन सारे सेगमेंट को हम कवर करेंगे इस मैराथन क्लास के दौरान, जिसमें हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर, राष्ट्रीय स्तर, खेल जगत, साइंस एंड टेक, पर्यावरण संबंधित जितने भी चीज़ें हैं जो हमारे EXAM में जहाँ जहाँ से प्रश्न पूछे जाते हैं आपके करंट मुद्दों से, उन सारी चीज़ों को हम रिवीजन करेंगे। जिसमें आज की क्लास में हम इंटरनेशनल current affairs यानी कि अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जहां से संभावित है कि आपके आगामी EXAM यानी कि 24 अक्टूबर PCS काफ़ी इंपॉर्टेंट EXAM है और मुझे पता है कि आप लोग काफ़ी ज़ोर शोर से लग चुके हैं उस EXAM के लिए। उसी EXAM में हम आपका सहयोग कर रहे हैं, जिसमें कि हम इंटरनेशनल रिलेशन से संबंधित जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, जो इंपॉर्टेंट इवेंट्स हैं, उनको हम आज की क्लास में कवर करेंगे, आज की क्लास में रिवीजन करेंगे। ठीक है, आप अपने साथ इस क्लास के दौरान एक Notes रखो, ताकि एक नोट पैड रखो और जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया जा रहा है उसको साथ में बुलेट पॉइंट की तरह बनाते चलो। बाकी ये जो हम current affairs पढ़ेंगे उसकी PDF जो टेलीग्राम ग्रुप है Dcodeexam का, वहाँ पे इसकी PDF जो है वो आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की मैराथन, जिसके अंतर्गत हम सबसे पहले इंटरनेशनल current affairs से संबंधित घटनाक्रम को देखेंगे, एक एक करके चीज़ों को देखते चलेंगे। उम्मीद करूंगी कि ये सिर्फ आपके लिए एक रिवीजन सेशन होगा, क्योंकि आप लोग ऑलरेडी इन सारी चीज़ों को पढ़े हुए हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला न्यूज़ है कि उत्तर कोरिया द्वारा नई हाइपरसोनिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है। हाइपरसोनिक मिसाइल के बारे में हम लोगों ने ऑलरेडी बात किया था। फाइव मैक्स से ऊपर जितने भी स्पीड होती है उसको हम हाइपरसोनिक मिसाइल के अंतर्गत रखते हैं, जिसमें देखिए उत्तर कोरिया ने अपने पूर्वी तट से वानसोंग 8 नामक एक नई विकसित हाइपरसोनिक मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया। देखिए प्रश्न यहाँ से पूछ सकता है कि वांगसोंग 8 जो है वो किस देश के द्वारा मिसाइल परीक्षण किया गया है, एक हाइपरसोनिक मिसाइल परीक्षण किया गया है, वो किया गया है उत्तर कोरिया के द्वारा। वांगसोंग एक मिसाइल परीक्षण प्रक्षेपण उत्तर कोरिया के 5 वर्षीय सैन्य विकास योजना में 5 सबसे महत्वपूर्ण नए हथियार प्रणालियों में से एक है। उत्तर कोरिया द्वारा संचालित मीडिया रिपोर्ट में वानसोंग हाइपरसोनिक मिसाइल को एक रणनीतिक हथियार करार दिया गया है, जो इस देश को अपनी रक्षा क्षमताओं को 1000 गुना बढ़ाने में मदद करेगी। तो ध्यान रखिएगा कि वानसोंग जो है, वानसोंग 8 जो है वो एक हाइपरसोनिक मिसाइल है, जो कि किसके द्वारा प्रक्षेपित की गई है, उत्तर कोरिया के द्वारा। ठीक है, स्विट्जरलैंड में समलैंगिक विवाह को मंजूरी दिया गया है, ठीक है। ये पश्चिमी यूरोप का अंतिम देश बना है जो कि समलैंगिक विवाह को मंजूरी दिया है। और इसके बारे में देखें तो स्विट्जरलैंड ने एक जनमत संग्रह के आधार पर लगभग दो तिहाई बहुमत से समलैंगिक नागरिक विवाह और समलिंग वाले जोड़ों के लिए बच्चों को गोद लेने के आधार अधिकार को वैध बनाने के लिए सहमत हो गया है, ठीक है। तो समलैंगिक विवाह को मंजूरी देने वाला अभी हाल ही में पश्चिमी यूरोप का देश कौन सा बन गया है अंतिम, वो स्विट्जरलैंड बन गया है। और इसी के साथ साथ स्विट्जरलैंड समलैंगिक विवाह को वैध बनाने वाला अंतिम पश्चिमी यूरोपीय देश में से एक बन गया है, ठीक है। तो अंतिम जो पश्चिमी यूरोपीय देश जो है जिसने हाल ही में समलैंगिक विवाह को मंजूरी दिया है वो बन गया है स्विट्जरलैंड। उसी के साथ साथ जो समलिंग वाले जो जोड़े हैं उनको बच्चों को गोद लेने के अधिकार को भी यहाँ की सरकार के द्वारा यानी कि स्विट्जरलैंड के जनमत संग्रह के द्वारा इसको क्या किया गया है, वैधता प्रदान कर दी गई है। नेक्स्ट है आइसलैंड में बना महिलाओं के बहुमत वाली पहली यूरोपीय संसद। तो ये चीज़ आप इंपॉर्टेंट है कि तो कौन सी पहली यूरोपीय संसद है जहाँ पे महिलाओं की बहुमत वाली सरकार बनी है, वो है आपकी आइसलैंड, ठीक है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। तो आइसलैंड में जो बनाया गया, क्या बनाया गया है, वो महिलाओं के बहुमत वाली पहली यूरोपीय संसद बनाई गई है। तो आइसलैंड में महिलाओं की बहुमत वाली यूरोप की पहली संसद को चुना है। महिला उम्मीदवारों ने मतगणना संपन्न होने पर आइसलैंड की 63 संसदीय संसद अलिंग थिंग, ठीक है, अलिंग थिंग जो याद रखिएगा नाम, जिसमें 33 सीटों पर सफलता हासिल की है। देखिए यहाँ पे प्रधानमंत्री का नाम ध्यान रखिएगा, कैटरीन जेकब्स डाटरी जो हैं ये यहाँ की प्रधानमंत्री के नेतृत्व वाली निवर्तमान गठबंधन सरकार के तीन दलों ने बहुमत के मतदान के लिए कुल 37 सीटें जो हैं वो जीती हैं। चुनाव में इन नतीजों को उत्तरी अटलांटिक के द्वीपीय राष्ट्र में लैंगिक समानता के लिए एक क्या माना जा रहा है, मील का पत्थर माना जा रहा है लैंगिक समानता के लिए। और पहली बार आइसलैंड की संसद में पुरुष सांसद जो कि 30 की तुलना में जो अधिक जो महिला सांसद होंगी 33, इसीलिए देखा जा रहा है कि महिला बहुमत वाली संसद बन गई कौन, यूरोपीय। देख लीजिए 63 सीटें हैं जिसमें देखा जाए तो 30 सीटें पुरुष के पुरुष सांसदों के पास है, तो 33 सीटें जो हो गई वो महिला सांसदों के पास है। और ऐसा देश कौन है जहाँ पे महिला बहुमत वाली पहली यूरोपीय संसद है, वो है आइसलैंड, ठीक है, जिसको ध्यान में रखते हुए एक लैंगिक समानता के लिए ये मील का पत्थर माना जा रहा है। नेक्स्ट है जर्मनी में एंजेला मार्केल की पार्टी की हार। आपको पता ही है जो जर्मनी की चांसलर थी लगातार वो अभी एंजेला मार्केल थी, जहाँ पे अभी हाल ही में एक चुनाव के दौरान उनको क्या मिला है, हार मिला है, लेकिन उसके बावजूद इनकी पार्टी जो है सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी है। तो जर्मनी के सेंट्रल लेफ्ट सोशल डेमोक्रेटिक ने निवर्तमान चांसलर एंजेला मार्केल की पार्टी को हराकर देश के संघीय चुनाव में मामूली अंतर से जीत हासिल की। देखिए, ये जो वर्तमान जो सरकार है, जो कि ये कौन सी सरकार, सेंट्रल लेफ्ट सोशल डेमोक्रेटिक्स की जो जो सरकार ने क्या किया है, जो पार्टी ने यहाँ की वर्तमान सरकार को काफ़ी मतलब टक्कर दिया है और उसमें यहाँ पे एंजेला मार्केल को हार का सामना किया है। और ये जो central left social democratic party की जो प्रमुख है वो काफ़ी क्लोज हैं वहाँ के चांसलर बनने के लिए। और जर्मनी की नई संसद के लिए बहुमत में आए अनुमानित परिणामों में सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी है। चुनाव परिणामों के मुताबिक एंजेला मार्केल की जो एंजेला मर्केल की पार्टी 2005 के बाद पहली बार सरकार का नेतृत्व करने की स्थिति में नहीं है, ठीक है। तो वहाँ पे पार्टी की हार हुई है एंजेला मार्केल की, लगातार ये वहाँ की चांसलर थी, आप लोग हमेशा इनका नाम भी सुनते रहे होंगे। तो ये अब वहाँ पे हार हो गई है। इनकी जो पार्टी का नाम था सेंट्रल लेफ्ट सोशल डेमोक्रेटिक ने, सॉरी इस पार्टी ने इनको हराया है, central left social democratic party, ठीक है। नेक्स्ट पे अमेरिका में क्वाड देशों की बैठक। क्वाड देशों के बारे में फ्रेंड हम लोगों ने लगातार बात किया है। चार देश हैं क्वाड देश में, अमेरिका है, जापान, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया, ठीक है। इनको मिलाकर के क्वाड देश हैं और लगातार इनके बारे में खबर रही है, खासकर जब मोदी जी अमेरिका गए थे तो उस दौरान भी क्वाड देशों की बैठक हुई थी। तो देखिए क्वाड देशों के लीडर्स आपसी संबंधों को गहरा करने, कोरोना वायरस महामारी का मुकाबला करने, उभरती प्रौद्योगिकी और साइबर स्पेस पर साझेदारी करने, जलवायु संकट को संबोधित करने और स्वतंत्र एवं खुले इंडो पैसिफिक क्षेत्र को बढ़ावा देने जैसे क्षेत्र में में व्यवहारिक सहयोग को आगे बढ़ाने पर अपना ध्यान केंद्रित करेंगे, ठीक है। तो ये क्वाड नेशन जो चार नेशन है, कौन कौन से आपके हो गए, अमेरिका हो गया, यूएसए हो गया, ध्यान रखिएगा, इंडिया हो गया, जापान हो गया और ऑस्ट्रेलिया हो गया। ये चार देश जो हैं वो मिल करके क्या करेंगे, जो आपसी संबंधों को मजबूत करेंगे और साथ ही साथ कोरोना महामारी का मुकाबला, उभरती प्रौद्योगिकी, साइबर स्पेस में साझेदारी, जलवायु संकट से संबंधित जितने भी वर्तमान में जो चुनौतियां उनका मिल करके ये सामना करेंगे और जो इंडो पैसिफिक क्षेत्र है, क्षेत्र को बढ़ावा देने जैसे क्षेत्रों में व्यवहारिक सहयोग भी ये करेंगे, ठीक है। तो क्वाड नेशन की बैठक कहाँ पे हुई थी? क्वाड देशों की बैठक अमेरिका में हुई थी। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। बैठक कहाँ पे हुई थी? अमेरिका में हुई थी। क्वाड देश में कौन है? चार हैं, US, India, Japan, Australia. Next है, बच्चों का सामूहिक टीकाकरण करने वाला पहला देश बना, देखिए क्यूबा, ठीक है। क्यूबा बच्चों का टीकाकरण किया है। इसी के साथ साथ जो आपका देखा जाए जो क्रिप्टो करेंसी को मान्यता देने वाला भी, वैधता प्रदान करने वाला जो दूसरा देश बना है वो भी क्यूबा बना है। अल सल्वाडोर पहला देश था और बच्चों को जो सामूहिक टीका यानी कि जो कोरोना वायरस का टीका देने वाला पहला देश क्यूबा हुआ है। भले ही इसको डब्ल्यू एच ओ के द्वारा मान्यता नहीं दी गई है, लेकिन क्यूबा दुनिया का पहला देश बना है जिसने अपने घरेलू टीकों, देखिए घरेलू टीकों के साथ कोविड नाइन्टीन के खिलाफ दो साल से कम उम्र के बच्चों का सामूहिक टीकाकरण शुरू किया है, जबकि यह टीकाकरण अनिवार्य नहीं है।
क्यूबा में बच्चों को वयस्कों की तरह पूरी तरह से टीकाकरण करने के लिए तीन टीके लगाए, लगवाने होंगे, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि बच्चों को सामूहिक रूप से टीकाकरण कराने वाला कौन सा देश है, क्यूबा। क्यूबा और किस चीज़ के लिए न्यूज़ में था वो भी मैंने आपको बताया। नेक्स्ट है, भारत और सिंगापुर ने यूपीआई और पे नाउ को जोड़ने की परियोजना शुरू की है। देखिए यूपी जो यूपीआई है वो भारत की है, पे नाउ जो है वो आपकी सिंगापुर की है, और ये दोनों देश जो आपस में जो ट्रांसफ़र, जो मनी ट्रांसफ़र होता है, जो ट्रांजैक्शन होता है, उसको आसान करने के लिए इन दोनों देशों ने यूपीआई और पे नाउ को जोड़ने की परियोजना शुरू किया है। जो वहाँ के लोग रहते हैं, चाहे जैसे इस भारत के जो सिंगापुर में लोग रहते हैं उनके द्वारा जो पैसे का पैसे भेजे जाते हैं, इन सारी चीज़ों को आसान बनाने के लिए ये चीज़ किया गया है। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने भारत और अमेरिका में, सॉरी भारत और सिंगापुर में अपनी तेज भुगतान प्रणाली में यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस और पे नाउ को आपस में जोड़ने की घोषणा किया है, ठीक है। किसने किया है? एक तो जो दोनों देशों ने किया है, जिस इससे देखा जाए उपयोगकर्ता पारस्परिक आधार पर तत्काल और कम लागत के साथ पैसे को ट्रांसफ़र कर सकेंगे, ठीक है। तो जो वहाँ के जो इस चीज़ को उपयोग करता है और एक दूसरे देशों के साथ जो वहाँ पे लोग रह रहे हैं एक दूसरे देशों के, वो आपस में जो पैसे का ट्रांसफ़र है, जो आदान प्रदान है, उसको काफ़ी आसान तरीके से कर सकेंगे और तुरंत बहुत ही तेज़ी से कर सकेंगे। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अनुसार जो है ये जो व्यवस्था है, जो इन दोनों देशों के बीच में जो कैश ट्रांसफ़र की व्यवस्था होगी यूपीआई पे नाउ को जोड़ने की, ये शुरुआत देखिए जुलाई 2022 तक इसे चालू करने का लक्ष्य रखा गया है, ऐसा रिजर्व बैंक ने बोला है। और भारत का यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस का उपयोग करता है और सिंगापुर पे नाउ सिस्टम का उपयोग करता है, ठीक है। ये दोनों तो पे नाउ पूछ सकता है कि पे नाउ किस देश से है, तो ये सिंगापुर से है, जिसने अभी हाल ही में भारत के यूपीआई से क्या किया है, जोड़ने का योजना बनाया गया है। ये दोनों जो है पे नाउ और यूपीआई जो है वो जुड़े हैं। नेक्स्ट है तालिबान में नई सरकार की घोषणा। देखिए तालिबान में जब अफगान अमेरिका की सेना थी जिसने अभी मई में, ठीक है, मई 2021 में वापस जाने की वापस जाने का निर्णय लिया और जैसे मई 2021 में वहाँ की सेना, अमेरिका की सेना ने वापसी की, इधर 15 अगस्त जब भारत अपनी आज़ादी का आज़ादी स्वतंत्रता दिवस मना रहा था, उसी दौरान अफगानिस्तान की लोकतंत्र सरकार को अपदस्थ करके तालिबान सरकार ने वहाँ पे कब्जा कर लिया, काबिज हो गया। तो वहाँ पे जो तालिबान की नई सरकार जब उसने कब्जा किया तो वहाँ पे क्या हुआ कि वहाँ पे तालिबानियों ने एक अपनी सरकार को सरकार बनाई, नई सरकार की घोषणा किया। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि उस सरकार का प्रमुख कौन है। तो तालिबान ने अफगानिस्तान में नई सरकार की घोषणा कर दी, लेकिन ये एक कार्यवाहक सरकार है, ध्यान रखिएगा ये एक कार्यवाहक सरकार है। मुल्ला हसन अखुंद अफगानिस्तान में तालिबान की नए सरकार का नेतृत्व करेंगे। प्रमुख कौन है इस कार्यवाहक सरकार का, जो कि तालिबान में यानी कि अफगानिस्तान में जो तालिबान की कार्यवाहक सरकार बनी है उसका प्रमुख कौन है? मुल्ला हसन अखुंद। नाम आपको याद होना चाहिए।
तालिबान की नई सरकार में उप प्रधानमंत्री भी बनाए गए। देखिए ये प्रधानमंत्री हैं मुल्ला हसन अखुंद और प्रधानमंत्री दो प्रधान उप प्रधानमंत्री बनाए गए हैं, वह है मुल्ला बरादर और इसके अलावा मुल्ला अब्दुल सलाम हम्फू जो है, ये दो लोग जो हैं वहाँ के प्रधानमंत्री उप प्रधानमंत्री बनाए गए हैं और बाकी मुल्ला हसन अखुंद जो है वहाँ के कार्यवाहक सरकार के प्रमुख बनाए गए हैं। ये 15 अगस्त की डेट याद रखेगा कि किस दिन तालिबान की सरकार ने वहाँ पे कब्जा कर लिया, तालिबानियों ने अफगानिस्तान पे कब्जा कर लिया, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और मई में जो है अमेरिकी जो सेना है वो वापसी की थी, उसी के बाद से ये जो है घटनाक्रम वहाँ पे घटित हुआ, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है कि भारत और तालिबान के बीच दोहा में हुई वार्ता। देखिए जब वहाँ पे एक कार्यवाहक सरकार बनी, भारत की सरकार ने वहाँ पे एक वार्ता किया जो कि अनौपचारिक वार्ता थी। तो देखा जाए तो यहाँ पे जो वार्ता हुई है भारत और तालिबान के बीच में दोहा में हुई है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। कहाँ पे हुई है? भारत और तालिबान के बीच में जो वार्ता हुई है वो दोहा में हुई थी। और यहाँ पे कौन गया था राजदूत के रूप में? तो भारत के राजदूत दीपक मित्तल और तालिबान के राजनीतिक ऑफिस दोहा के प्रमुख शेर मोहम्मद अब्बास स्टेंगजई की मुलाकात कतर में हुई थी। दोहा के कतर में हुई थी। पूछ सकता है फ्रेंड, ये इंपॉर्टेंट प्लेस है कि भारत में भारत ने तालिबान की सरकार से वहाँ पे तालिबान के बीच जो भारत और तालिबान के बीच में जो वार्ता हुई है वो किस स्थान पर हुई है? तो दोहा के कतर में हुई है। भारत का नेतृत्व किसने किया था? भारत के राजदूत दीपक मित्तल ने। और वहाँ पे जो थे तालिबान राजनीतिक ऑफिस दोहा के प्रमुख कौन थे? शेर मोहम्मद अब्बास स्टेंगजई थे, ठीक है। मीटिंग का एजेंडा क्या था? भारतीय नागरिकों की सुरक्षा और जल्द से जल्द देश वापसी उनका मुख्य रहा, ठीक है। तो ये एजेंडा था इनका। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, भारत के लिए यूएई का ग्रीन वीज़ा, ठीक है। तो ग्रीन वीज़ा जो भारत के लिए जारी करने वाला कौन सा देश है? यूएई है, संयुक्त अरब अमीरात है। और यूएई ने 5 सितंबर 2021 को एक नए तरह का वीज़ा लॉन्च किया है। कौन सा वीज़ा है? ये ग्रीन वीज़ा है, जिसे ग्रीन वीज़ा कहा गया। तो ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि किस देश ने भारत के लिए ग्रीन वीज़ा जारी किया है, वो किया है आपके यूएई ने किया है। देखिए इसकी विशेषता क्या है कि यह किसी नियोक्ता की तरह स्पॉन्सर किए बिना बिना प्रवासियों को किए बिना प्रवासियों को यूएई में काम करने के लिए आ, काम करने के लिए आवेदन करने की अनुमति देगा। तो देखिए वहाँ पे जो नियुक्ता होते हैं ना, नियुक्त करते हैं नौकरियों के लिए, उनकी उनकी तरफ से स्पॉन्सर किए बिना ही ये जो है जो लोग यूएई में जॉब करना चाहते हैं तो वहाँ की सरकार के द्वारा ये ग्रीन वीज़ा जो है वो जारी कर दिया जाएगा, तो उनके आवेदन की अनुमति देगा, ठीक है। कौन सा ग्रीन वीज़ा किसके द्वारा? यूएई के द्वारा। किसके लिए? भारत के लिए। इस वीज़ा के दायरे में प्रवासी कामगार के साथ उनका परिवार भी आ सकता है, ठीक है। आप, आप अगर जो लोग जॉब करने जा रहे हैं यूएई में तो अपने साथ परिवार को भी ले जा सकते हैं ग्रीन वीज़ा के तहत। यह कदम निवेशकों को निवेशकों और बेहद कुशल श्रमिकों के साथ साथ छात्रों और ग्रेजुएट्स को टारगेट करने के लिए उठाया गया है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, निवेशक और बेहद जो यहाँ पे कुशल श्रमिक जो जाते हैं उनके साथ साथ छात्र भी जाएँ, जो ग्रेजुएट्स को भी उनको टारगेट किया गया। तो ग्रीन वीज़ा आपके लिए इंपॉर्टेंट है मेनली कि ग्रीन वीज़ा जो है किस देश के द्वारा जारी किया गया भारत के लिए, यूएई के द्वारा जारी किया गया, यहाँ से ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है इप्सा, ठीक है, इप्सा, इप्सा यानी कि इंडिया ब्राजील साउथ अफ्रीका शिखर सम्मेलन का आयोजन हुआ है। कहाँ पे हुआ है? इप्सा का ये देखिए छठवां संस्करण था, जिसका थीम क्या थी? जनसांख्यिकी और विकास के लिए लोकतंत्र के साथ ही वर्चुअल माध्यम से इसको वो किया गया है। तो वर्चुअल माध्यम से किया गया है, तो ये मैटर है कि इस समय अध्यक्षता कौन कर रहा है इप्सा की? भारत कर रहा है। तो ठीक है, इप्सा का जो ये छठवां संस्करण था जिसकी थीम क्या थी? जनसांख्यिकी और विकास के लिए लोकतंत्र। और ये वर्तमान में जो इप्सा की अध्यक्षता कर रहा है वो कर रहा है भारत कर रहा है। इस मंच के बारे में जाने तो यह मंच जो है वो देखा जाए तीन देशों का है और ये तीन देश जो है वो देश के बड़े लोकतंत्र में से एक है, जिसमें भारत है, ब्राज़ील है और साउथ अफ्रीका है। तो ये बड़े लोकतंत्र, उसी के साथ साथ ये अलग अलग महाद्वीपों से भी संबंधित है। अगर हम बात करें इंडिया की तो ये देख लीजिए एशिया महाद्वीप का हिस्सा है, और वहीं बात करें हम ब्राज़ील की तो देखिए दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका का है, अफ्रीका महाद्वीप का हिस्सा साउथ अफ्रीका है। तो ये अलग अलग महाद्वीप के हिस्से हैं। तो ठीक है, और वहीं पे ये लोग देश के बड़े लोकतंत्र, इन्हीं का ये गुट है जिसमें से कि आज इस समय वर्तमान जो अध्यक्षता कर रहा है वो भारत कर रहा है। इसका छठवां संस्करण हुआ है, किस थीम के साथ हुआ है? जनसांख्यिकी और विकास के लिए लोकतंत्र। ठीक है, और साथ ही साथ इसकी प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं के समान चुनौतियों का सामना करने के लिए एक साथ ये लाया जाता है। ठीक है, ये मंच जो है किसको किसको एक साथ लाता है? ब्राज़ील, भारत, ब्राज़ील, साउथ अफ्रीका को, तीन बड़े लोकतंत्र और तीन अलग अलग महाद्वीपों के प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं को समान चुनौतियों का सामना करने हेतु एक साथ लाता है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि यूएन सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता भारत द्वारा, ठीक है, तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की जो अध्यक्षता की गई वो भारत के द्वारा की गई है। तो वर्ष 2021 की संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता भारत की तरफ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया। और फ्रेंड, हम लोगों ने ऑलरेडी बात किया था कि जो अगस्त, अगस्त 2021 महीने की जो यूनाइटेड नेशन की अध्यक्षता जो ग्रहण किया था वो भारत ने किया था। तो अगर ये पूछे कि आ, अगर जो अगस्त 2021 के लिए, या फिर ऐसे ही पूछ सकता है कि भारत ने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की अध्यक्षता का जो किस महीने ग्रहण किया था वो अगस्त 2021 में किया था। ठीक है, और यही देखा जाए यह दसवां मौका है जब भारत ने संयुक्त राष्ट्र के महत्वपूर्ण अंग सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता किया था। आपको पता है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में पंद्रह देश हैं, जिसमें से पांच अस्थायी हैं और दस अस्थायी और दस जो है वो अस्थायी हैं, और ये दस जो है उनकी अध्यक्षता जो है वो रोटेट करती रहती है, ठीक है, हर महीने। तो महीने की यानी कि अगस्त महीने की अध्यक्षता मिली थी 2021 की, वो भारत को मिली थी। उल्लेखनीय है कि भारत को वर्ष 2021-22 के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य चुना गया है। ठीक है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, अस्थायी सदस्य चुना गया। भारत बीते 75 सालों में आठ बार यूएनएससी की अस्थायी सदस्यता हासिल करने में कामयाब रहा है। तो ठीक है, तो भारत ने आठवीं बार क्या किया है, यूनाइटेड यानी कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य के रूप में प्रवेश लिया है, आठवीं बार लिया है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। और अभी की अध्यक्षता किसने किया है, वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। इसके पहले देखा जाए तो 1992 में जो तत्कालीन प्रधानमंत्री थे पीवी नरसिम्हा राव ने जो थी सुरक्षा परिषद की बैठक की जो बैठक में शामिल हुए थे, तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती थी। नेक्स्ट है रूस द्वारा W N B virus, W N B यानी कि वेस्ट नाइल वायरस संक्रमण को लेकर के चेतावनी, ठीक है। अभी देखिए हाल ही में वहाँ के वहाँ पे इस वायरस का संक्रमण देखने को मिला है, जिसको ध्यान में रखते हुए रूस की सरकार के द्वारा चेतावनी जारी की गई है। तो हमारे लिए वेस्ट नाइल रिवर फीवर के बारे में, वेस्ट नाइल वायरस संक्रमण से संबंधित प्रश्न इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखा जाए रूस में इस सर्द ऋतु में वेस्ट नाइल वायरस के संक्रमण में संभावित वृद्धि होने की चेतावनी दी गई। जो भी जो सर्द ऋतु आने वाली है, जो विंटर्स आने वाले हैं, वहाँ पे वेस्ट नाइल संक्रमण का, जो वेस्ट नाइल वायरस संक्रमण के होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है, क्योंकि हल्के तापमान और भारी वर्षा इसे फैलाने वाले मच्छरों के लिए अनुकूल परिस्थितियों का निर्माण करते हैं। देखिए मच्छरों से फैलता है और वेस्ट नाइल वायरस जो कि एक मूल रूप से अफ्रीकी अफ्रीका का वायरस है, अब एशिया, यूरोप और उत्तरी अमेरिका में फैल गया। तो देखिए सबसे मूल रूप से जो हमें वेस्ट नाइल फीवर, जो वेस्ट नाइल वायरस का जो सबसे पहले हमें केस देखने को मिला था वो अफ्रीका से मिला था, यानी कि अफ्रीका में इसकी उत्पत्ति मानी जाती है। उसके बाद धीरे धीरे करके ये एशिया, यूरोप और उत्तरी अमेरिका में फैल गया। वेस्ट नाइल वायरस मुख्य रूप से मच्छरों के काटने से फैलता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। और ये देखिए मनुष्यों में कैसे, इससे मनुष्यों में घातक तंत्रिका संबंधी रोग होता है। तो वेस्ट नाइल वायरस जो है वो मनुष्य के तंत्रिका को क्या करता है, प्रभावित करता है, तंत्रिका संबंधी रोग होता है, ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ से देखिए डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार मनुष्यों के लिए इस वायरस के खिलाफ कोई टीका उपलब्ध नहीं है, कोई भी इस समय उपचार नहीं है डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग। वेस्ट नाइल फीवर जो कि अब अफ्रीका में मूल रूप से पाया गया और फिर धीरे धीरे ये एशिया, यूरोप, अन्य देशों में ये फैलना शुरू हुआ और ये मनुष्य के तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है, तंत्रिका संबंधी रोग होता है इससे। और वहीं देखें तो यहाँ पे वर्तमान में इस समय कोई भी इसके उपचार के टीका जो है उपलब्ध नहीं है डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग, ठीक है। नेक्स्ट है फोर्टी सेवन जी सेवन शिखर सम्मेलन, ठीक है। तो ये देखिए सैंतालीसवीं जी सेवन शिखर सम्मेलन हुआ है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि कौन सा था, संख्या आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, जो कि फोर्टी सेवन नंबर का ये जी सेवन शिखर सम्मेलन था। 11 से 13 जून 2021 के बीच जी शिखर सम्मेलन कहाँ पे हुआ था? कार्नवाल यूनाइटेड किंगडम में आयोजित किया गया था, ठीक है। कहाँ पे हुआ था? कार्नवाल यूनाइटेड किंगडम यानी कि लंदन में आयोजित किया था। इसकी मेजबानी इंग्लैंड के द्वारा की गई थी, ठीक है। यूनाइटेड किंगडम में हुआ है जी सेवन शिखर सम्मेलन सैंतालीसवां। इस बार की थीम इंपॉर्टेंट है बिल्डिंग बैक बेटर, ठीक है। बिल्डिंग बैक बेटर जो है वो जी सेवन शिखर सम्मेलन की थीम थी, जो कि कहाँ पे आयोजित की गई?
यूनाइटेड किंगडम में की गई। यूनाइटेड किंगडम में कार्नवाल में किया गया, मेजबानी इंग्लैंड के द्वारा किया की गई। और साथ ही साथ इसकी जो थीम थी वो building back better building back better थी और ये सैंतालीसवीं जो था वो शिखर सम्मेलन था। इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसमें कुछ देशों को अतिथि के तौर पर आमंत्रित किया गया था, जिसमें हमारा प्यारा देश भारत भी शामिल था। तो इस सम्मेलन में भारत, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण कोरिया, दक्षिण अफ्रीका को अतिथि देश के तौर पर आमंत्रित किया गया था। किसको किया गया था? भारत को किया गया, ऑस्ट्रेलिया को किया गया और दक्षिण कोरिया को किया गया, साथ ही साथ किसको किया गया? अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका को किया गया। ये संयुक्त रूप से, इन संयुक्त रूप से इन्हें क्या कहा गया? डेमोक्रेसी दो, ठीक है, डेमोक्रेसी द्वितीय इन्हें संयुक्त रूप से कहा गया। किनको? भारत, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण कोरिया और दक्षिण अफ्रीका। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है अफगानिस्तान में प्रतिरोध टू, ठीक है। अफगानिस्तान की स्थिति आप जान ही रहे हैं किस तरीके से अमेरिकी सेना की वापसी और फिर वहाँ का पूरी तरीके से समीकरण ही बदल गया, वहाँ की सरकार को हटा दिया गया, नई सरकार आ गई, कार्यवाहक सर तालिबानियों की सरकार आ गई। बीस साल तक, बीस साल पहले वो थी, बीस साल के बाद पुनः वहाँ पे तालिबानियों का कब्जा हो गया अफगानिस्तान में। तो तालिबान विरोधी नेता अहमद शाह मसूद के बेटे अहमद मसूद ने पंजशीर घाटी से तालिबान की वापसी के खिलाफ सशस्त्र विद्रोह प्रतिरोध दो का शुरुआत किया है। पंजशीर प्रतिरोध ने अफगानों के लिए तालिबान से आज़ादी हासिल करने की उम्मीद जगाई है, जो वर्तमान में अफगानिस्तान में नई सरकार बन गई। देखिए पंजशीर घाटी जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है, जो कि अफगानिस्तान में है। और पंजशीर घाटी किस लिए फ्रेंड फेमस है? पंजशीर जो है वो पन्ना रत्न के लिए फेमस है, ठीक है, पन्ना रत्न के लिए फेमस है। और दूसरी चीज़ है यहाँ पे जो समुदाय है, जो सर्वाधिक समुदायों की आबादी है वो ताजिक समुदाय है। यहाँ से आपके प्रश्न बन सकते हैं। तो पंजशीर घाटी किस देश से संबंधित है? अभी ऐसे पूछ सकता है कि हाल ही में पंजशीर घाटी चर्चा में रही थी, कहाँ से संबंधित है? तो अफगानिस्तान से संबंधित है। किस लिए फेमस है? तो ये पन्ना रत्न के लिए फेमस है। ताजिक समुदाय की यहाँ सर्वाधिक आबादी है इस घाटी में। चूँकि सारी घाटी जो है चारों तरफ से पहाड़ी हिंदू कुश के फ्रेंड, ये उत्तर में स्थित है ना, हिंदू कुश पर्वत जो है, हिंदू कुश पर्वत श्रृंखला के ये निकट अवस्थित है ये घाटी। और अफगानिस्तान के जो उत्तर मध्य वाला अफगानिस्तान के क्षेत्र में ये घाटी स्थित है इसलिए। और अफगानिस्तान ये पंजशीर का शाब्दिक अर्थ क्या है? पाँच शेर, ठीक है, पाँच शेर। हमने पूरी स्टोरी बताई थी जब हम लोगों ने क्लास इसकी किया था स्टार्ट current affairs, तो स्टार्टिंग में इसके बारे में पंजशीर घाटी के बारे में बात किया था, ठीक है। नेक्स्ट है कि चीन में एंथ्रेक्स निमोनिया का मामला सामने आया। तो एंथ्रेक्स निमोनिया किस देश में भी हाल ही में मामला सामने आया है? वो आया है चीन में है। तो मेनली क्या है, एंथ्रेक्स निमोनिया के बारे में हमें जानना है कि हाल ही में चीन के उत्तर में स्थित हेबई प्रांत के चिगदई चेंगदे शहर में एंथ्रेक्स निमोनिया से एक मरीज के पीड़ित होने का पता चला है।
यह व्यक्ति पूर्व में मवेशियों, भेड़ों और दूषित उत्पादों के संपर्क में आया था। यह जो व्यक्ति है ये मवेशियों के, भेड़ों और दूषित उत्पादों के संपर्क में आया था। बीजिंग सीडीसी के अनुसार मवेशियों और भेड़ों में एंथ्रेक्स की मौजूदगी होती है। बीमार जानवर और दूषित उत्पादों के संपर्क में आने से इंसान भी संक्रमित हो जाता है। तो एंथ्रेक्स नमोनिया बेसिकली कहाँ पे आया मामला? ये चीन में आया था, ठीक है। और ये देखा जाए तो जो दूषित जो मवेशी जो मवेशी होते हैं, जो भेड़ होते हैं, इनके संक्रमण या फिर दूषित जानवर या दूषित उत्पाद होते हैं, इनके संक्रमण में आने के बाद जो है इंसानों में भी एक तरीके से इसका संक्रमित होने की संभावना बढ़ जाती है और जिसमें से कि एक केस भी आया है चीन में, ठीक है। नेक्स्ट है, सऊदी अरब द्वारा रेड लिस्ट में शामिल देशों के लिए तीन साल के यात्रा प्रतिबंध की घोषणा की गई है। देखिए ये न्यूज़ में इसलिए है, अभी हम देखेंगे कि वहाँ पे रेड लिस्ट जारी की गई है सऊदी अरब में और इस लिस्ट में जो देश शामिल हैं उन देशों को तीन साल की यात्रा का प्रतिबंध कर दिया गया है सऊदी अरब में। तो सऊदी अरब में भारत सहित, इसलिए हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि इस रेड लिस्ट में भारत भी शामिल है। भारत सहित अपनी कोविड नाइन्टीन रेड लिस्ट में शामिल देशों की यात्रा करने वाले नागरिकों पर तीन साल के लिए प्रतिबंध, यात्रा प्रतिबंध और भारी जुर्माना लगाने की घोषणा किया कि आप इन इन देशों में जो रेड लिस्ट देश में शामिल हैं आप उन देशों की यात्रा नहीं करेंगे। अगर आपने कर लिया तो आप पे जुर्माना लगाया जाएगा। कहाँ की सरकार के द्वारा? सऊदी अरब की सरकार के द्वारा। इसमें भारत भी शामिल है। सऊदी अरब कोरोना वायरस के संक्रमण से बचने के लिए तमाम कदम उठा रहा है। तो ये सब कोविड नाइन्टीन जो महामारी फ्रेंड दुनिया में फैली है, इन सबको मद्देनज़र रखते हुए कई सरकारों के द्वारा इस तरह के जो कार्य किए जा रहे हैं। कोई देखा जाए तो कोविड वीज़ा जारी कर रहा है, कोई देखा जाए तो कोविड प्लेटफॉर्म टाइप का जारी कर रहा है, फुटपाथ जारी कर रहा है, कोई देखा जाए तो एक तरीके से यहाँ पे इन्होंने रेड लिस्ट जारी किया है जिसमें भारत का भी नाम है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि इसमें भारत भी शामिल है और भारत की अगर वहाँ के लोगों ने, नागरिकों ने यात्रा किया तो उन पे उन पे जुर्माना लगाएगी सरकार वहाँ पे सऊदी अरब का। तो इसी क्रम में सऊदी अरब ने अपने नागरिकों से कहा है कि यदि उन्होंने कोरोना नियमों की धाता बताकर रेड लिस्ट में शामिल देशों का दौरा किया तो वो तीन साल की यात्रा करने पर गया तो तीन साल के लिए यात्रा करने पर उन पर बैन लगा दिया जाएगा। रेड लिस्ट में शामिल देशों में भारत का भी नाम शामिल है, ठीक है। नेक्स्ट है श्रीलंका में दुनिया का सबसे बड़ा स्टार नीलम क्लस्टर मिला है। ये इंपॉर्टेंट है कि स्टार नीलम क्लस्टर जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा क्लस्टर कहाँ पे मिला है? श्रीलंका में मिला है। तो श्रीलंका में दुनिया का सबसे बड़ा स्टार नीलम क्लस्टर मिला है और इस नई पाई गई चट्टान को क्या नाम दिया गया है? ये दिया गया है सेरेंडिपिटी नीलम, ठीक है। सेरेंडिपिटी नीलम जो है ये दुनिया का सबसे बड़ा स्टार नीलम क्लस्टर है जो कि हमें श्रीलंका से प्राप्त हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट है कि संशोधित गोल्डन राइस के व्यावसायिक उत्पादन को मंजूरी देने वाला पहला देश बना फिलीपींस, ठीक है। ये देखिए जो गोल्डन राइस होता है जिसमें देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा विटामिन ए की प्रचुरता काफ़ी ज़्यादा होती है। तो ये संशोधित जो विटामिन जो गोल्डन राइस है इसकी जो व्यावसायिक उत्पादन को मंजूरी देने वाला देश, दुनिया का पहला जो देश बना है वो बना है फिलीपींस बना है। देखते हैं, फिलीपींस अनुवांशिक रूप से संशोधित गोल्डन राइस के व्यावसायिक उत्पादन को मंजूरी देने वाला दुनिया का पहला देश बना। यहीं से डायरेक्ट प्रश्न बन जाएगा कि दुनिया का पहला देश कौन है जिसने गोल्डन राइस के व्यावसायिक उत्पादन को मंजूरी दिया है, वो है आपका फिलीपींस है। ठीक है, फिलीपींस में गोल्डन राइस पहला अनुवांशिक रूप से संशोधित ऐसा चावल है जिसे दक्षिण व दक्षिण पूर्व एशिया में वाणिज्यिक प्रसार के लिए मंजूरी दी गई है। गोल्डन राइस, ठीक है, ये अनुवांशिक रूप से संशोधित चावल है। मैंने बताया काफ़ी ज़्यादा इसमें विटामिन ए की प्रचुरता होती है, बहुत सारे इसमें खासियत होते हैं, संशोधित होते हैं। तो इस चमकीले नील, चमकीले पीले रंग के चावल, पीले रंग के कारण इस चावल को गोल्डन राइस कहा जाता है। ठीक है, ये जो संशोधित होता है इसका कलर पीला होता है जिसकी वजह से इसको गोल्डन राइस कहा जाता है। फिलीपींस द्वारा विकसित गोल्डन राइस बचपन के अंधेपन से लड़ने, विकासशील देशों में लोगों को जान बचाने में मदद करेंगे। ठीक है, वही विटामिन ए, विटामिन ए जो आपको पता ही है आंखों से संबंधित, तो ये काफ़ी ज़्यादा आपको अंधे, जो बचपन में जिन लोगों को अंधेपन का शिकार हो जाते हैं उनमें ये जो है काफ़ी कार्य कार्यरत रहेगा, काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा गोल्डन राइस जो है। और इसके व्यव, जो व्यावसायिक उत्पादन की मंजूरी दुनिया देने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है, वो बन गया फिलीपींस, राजधानी मनीला। ठीक है, नेक्स्ट है अमेरिका द्वारा इराक में युद्ध अभियानों की समाप्ति की घोषणा किया गया है। तो अभी हाल ही में अमेरिका के द्वारा किस देश में युद्ध अभियानों की समाप्ति की घोषणा किया गया है, वो किया गया है इराक में किया गया है। और इसके बारे में देखें तो अमेरिका के वर्तमान राष्ट्रपति कौन है, जो बाइडेन है। और इराक के जो प्रधानमंत्री हैं जिनका नाम है मुस्तफ़ा अल कादिमी है, इन्होंने इराक में 18 साल के बाद अमेरिकी सेना के लड़ाकू मिशन को ख़त्म करने का समझौता किया। ठीक है, 18 साल के बाद, 18 साल से काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे लड़ाकू मिशन चल रहा था अमेरिकी सेना को, जिनके वहाँ के इस समय वर्तमान अमेरिकी सरकार जो कि कौन है, जो बिडेन है वहाँ के राष्ट्रपति, और वहाँ के जो इराक के जो प्रधानमंत्री है मुस्तफ़ा अल कादमी, इन दोनों लोग के बीच में समझौता हुआ। और इसी के साथ साथ जो लंबे समय से अमेरिका का युद्ध अभियान चलाया जा रहा था अमेरिका में, इराक में, उसको समाप्त कर दिया गया है। दोनों नेताओं ने औपचारिक रूप से इस समझौते पर हस्ताक्षर किया है और समझौते के मुताबिक देखा जाए तो इक्कीस, 2021 के अंत तक इराक में लड़ाकू मिशन खत्म कर दिया जाएगा। इससे पहले अमेरिका और उसके सहयोगी देशों ने 18 साल पहले सद्दाम हुसैन के शासन को उखाड़ फेंकने के लिए इराक में सेना भेजी थी। ठीक है, सद्दाम हुसैन का केस तो आपको पता ही होगा। उसी के साथ बाद यहाँ पे यहाँ की जो अमेरिकी सेना थी वो इराक की धरती पर लगातार अपने अभियान को चला रही थी, जिसको वहाँ पे अब वर्तमान में देखा जाए तो दोनों देशों के बीच में समझौता हो गया है और वहाँ पे अमेरिका द्वारा चलाए गए मिशन, युद्ध मिशन अभियान को समाप्त कर दिया गया, जो कि इस, इस वर्ष के अंत तक 2021 के अंत तक पूरी तरीके से हटा दिया जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि हाल ही में अमेरिका ने अपने कौन से, किस देश से अपने युद्ध अभियानों के समाप्ति की घोषणा किया है, वो किया है इराक।
तो आप मैप भी साथ में देख लीजिएगा, जो देश आपको जब हम अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम पढ़ते हैं फ्रेंड, तो हमारे लिए मैपिंग करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है उन उन देशों की जो न्यूज़ बने थे लगातार, और भारत के परिप्रेक्ष्य में भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इराक जो है वो भारत के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण, इन दोनों के बीच में सबसे ज़्यादा व्यापार जो है काफ़ी ज़्यादा हमारे लिए इराक के साथ व्यापारिक संबंध काफ़ी हैं हमारे, तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इराक के परि भारत के परिप्रेक्ष्य में इराक का लोकेशन वगैरह देखिए, कुछ और भी संबंधित चीज़ें थी, वो सारी चीज़ें मैपिंग के भी थ्रू देखा करिए तो वहाँ से प्रश्न बनते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है कि इंडोनेशिया में बनेगा सबसे बड़ा तैरता हुआ सोलर फार्म। तो विश्व का सबसे बड़ा सोलर फार्म जो बन रहा है वो इंडोनेशिया में बन रहा है, किस देश के सहयोग से? सिंगापुर। तो सिंगापुर का एक जो ग्रुप है सनसिप ग्रुप, उसने घोषणा किया है कि वो जो पड़ोसी देश इंडोनेशिया में का शहर है बाटम, तो बाटम में वो दुनिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पार्क और ऊर्जा भंडारण प्रणाली के लिए दो बिलियन डॉलर खर्च करने की योजना बना रहा है। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा कि सिंगापुर की कंपनी है सनसिप ग्रुप, उसने घोषणा किया है कि उसके जो पड़ोसी देश है जिसका नाम इंडोनेशिया, इंडोनेशिया का एक शहर है बाटम, वहाँ पे एक सबसे बड़ा, दुनिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पार्क और सूर जो ऊर्जा भंडार बनाने के लिए ये कंपनी के द्वारा दो बिलियन डॉलर का खर्च किया जाएगा, जो कि अक्षय ऊर्जा उत्पादन क्षमता को दुगना कर देगा। ठीक है, सनसिप ग्रुप का यह फ्लोटिंग सोलर फार्म इंडोनेशिया के बाटम द्वीप में दुरियांग कॉन्ग, ठीक है, दुरियांग कॉन्ग जलाशय पर लगभग 1600 हेक्टेयर में फैला है। याद रखिएगा बाटम द्वीप, ये आपके लिए द्वीप इंपॉर्टेंट है, बाटम द्वीप पे ही बनाया जा रहा है दुनिया का सबसे बड़ा सोलर फ्लोटिंग, दुनिया का सबसे बड़ा जो है फ्लो, फ्लोटिंग सोलर फार्म किसके द्वारा? सिंगापुर की कंपनी है सनसिप ग्रुप के द्वारा बाटम द्वीप पे बनाया जा रहा है। कौन से जलाशय पर? लगभग ये जो जलाशय है दुरियांग कॉन्ग जलाशय है और ये 1600 हेक्टेयर में ये फैला रहेगा। ठीक है, जिसके लिए दो सौ बिलियन, दो बिलियन डॉलर खर्च करने की घोषणा किया गया है सनसिप ग्रुप के साथ। तो ये इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये स्टार प्रश्न है। नेक्स्ट है एम्स्टर्डम, यानी कि नीदरलैंड की राजधानी है। एम्स्टर्डम में विश्व के पहले थ्री डी प्रिंटेड स्टील पैदल यात्री का, यात्री पुल का अनावरण किया गया है एम्स्टर्डम में। ठीक है, विश्व का पहला ये थ्री डी प्रिंटेड स्टील पैदल यात्री पुल है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। प्रश्न ऐसे आ जाएगा कि विश्व का पहला three D print, three D printed steel पैदल यात्री पुल का अनावरण किस देश में किया गया है? नीदरलैंड में किया गया। नीदरलैंड में भी कहाँ? उसकी राजधानी एम्स्टर्डम में किया गया है। एम्स्टर्डम ने विश्व के पहले थ्री डी प्रिंटेड स्टील पैदल यात्री, जो कि कितने मीटर का है, ये पुल जो है वो 12 मीटर का पुल है, तो किसी नदी के ऊपर बना रहेगा, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। 12 मीटर का पुल है और ये पहला, विश्व का पहला थ्री डी प्रिंटेड स्टील पैदल यात्री पुल है एम्स्टर्डम में बनाया गया है। यह परियोजना एम्स्टर्डम शहर में ओडेजिट्स ऑस्टरबर्गवाल नहर पर खोली गई है। ठीक है, ऑस्टरबर्गवाल नहर पे इस नहर, इस पुल को बनाया गया है, जो कि 12 मीटर है ये लंबा, और यह पहला थ्री डी प्रिंटेड स्टील पैदल यात्री पुल है।
इस ब्रिज का निर्माण देखिए Amsterdam based 3D metal printing company M X three D ने किया है। दुनिया का पहला 3D प्रिंटेड ब्रिज नीदरलैंड की राजधानी एम्स्टर्डम में लगाया जा रहा है। इसे बनाने में 4500 किलोग्राम स्टेनलेस स्टील का प्रयोग किया गया है। मेन इंपॉर्टेंट क्या है, कहाँ पे किया जा रहा है, तो पुल है तो किसी नदी पे किया गया होगा, किसी नहर पे किया गया होगा, तो ये चीज़ें आप ध्यान रखिएगा कि ऑस्टरबर्गवाल नहर पे इसका निर्माण किया गया है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। लीवरपूल हुआ विश्व विरासत सूची से बाहर, important, very very important star प्रश्न। देखिए विश्व विरासत सूची अभी हाल ही में न्यूज़ में भी है, क्योंकि भारत के भी दो यूनेस्को के विश्व विरासत सूची में शामिल किए गए हैं दो दो स्थान, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और कौन सा स्थान बाहर हुआ है, वो है लिवरपूल। तो वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी ने लिवरपूल मैरीटाइम मर्केटाइल सिटी को यूनेस्को की विश्व विरासत सूची से हटा दिया है। ठीक है, वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी ने हटा दिया है लिवरपूल मैरीटाइम मर्केटाइल सिटी को यूनेस्को के विश्व विरासत सूची से हटा दिया है। ब्रिटिश साम्राज्य के निर्माण में एक प्रमुख व्यापारिक बंदरगाह के रूप में उसकी भूमिका के लिए साल 2004 में लिवरपूल के डाक को यूनेस्को के विश्व विरासत स्थल के रूप में सूचीबद्ध किया गया था। ठीक है, 2004 में किया गया था और उसको अब हटा दिया गया है। यह निर्णय यूनेस्को समिति द्वारा गुप्त मतदान के बाद लिया गया। विरासत सूची को इमारतों, स्मारकों और अन्य स्थलों को संरक्षित करने, चिन्हित करने के लिए डिजाइन किया गया था। ठीक है, और भारत के दो अभी हाल ही में शामिल किए गए। इसी के साथ साथ भारत जो है 40 क्लब में शामिल हो गया है, 40 मेंबर क्लब में यूनेस्को के। कौन कौन से वो दो स्थल, एक तेलंगाना का रुद्रेश्वर टेम्पल जिसको हम रामप्पा टेम्पल के भी नाम से जानते हैं, दूसरा है हड़प्पा सभ्यता का स्थल धौलावीरा जो कि गुजरात में 40वां स्थल है। तो ये दो चीज़ें भारत की शामिल हुई हैं, इसलिए ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट है, सऊदी अरब ने दी किसी पुरुष अभिभावक के बिना महिलाओं को हज में शामिल होने की अनुमति। देखिए सऊदी अरब लगातार इस तरह की चीज़ें कर रहा है, जैसे कि महिलाओं को ड्राइविंग की अनुमति दे रहा है, वो कार चला सकती हैं, और भी इसी तरह के नए नए चीज़ें वो कर रहा है महिलाओं के प्रति। उसकी जो नीति है सऊदी अरब में वो धीरे धीरे उदार होती जा रही है, जिसके क्रम में हम देख रहे हैं कि सऊदी अरब जो कि एक अरब नेशन है, अरब में जो कि इस्लामिक कानून होता है, महिलाओं को बहुत ज़्यादा स्वतंत्रता नहीं है, तो इसको ध्यान में रखते हुए हज पे जो है पहले महिलाएं अपने जो किसी पुरुष व्यक्ति के साथ ही अभिभावक के साथ वो जाया करती थी, अब जो है वो बिना अभिभावक के साथ जा सकेंगी हज यात्रा पे। और ऐसा अनुमति देने वाला जो देश अरब नेशन बना है वो बना है सऊदी अरब। सऊदी अरब ने हज में शामिल होने वाले महिलाओं के लिए पुरुष अभिभावकों की आवश्यकता को हटा दिया है और मंत्रालय, सरकार के मंत्रालय ने कहा है कि लोग इस साल हज के लिए अपना ऑनलाइन पंजीकरण करवा सकते हैं, जिसमें बिना महर, महरम यानी कि जो पुरुष अभिभावक को महरम कहा जाता है, बिना महरम के महिलाएं भी शामिल हैं। ठीक है, तो ऐसा करने वाला हज पे बिना पुरुष अभिभावक के जाने के लिए महिलाओं को अनुमति देने वाला अरब नेशन कौन सा बना है, वो बना है सऊदी अरब, ठीक है, सऊदी अरब इंपॉर्टेंट है। देखिए लगातार सऊदी अरब बहुत सारे ऐसी चीज़ें कर रहा है और रेड लिस्ट भी सऊदी अरब ने जारी किया है, जिसमें भारत को भी रेड लिस्ट कर दिया है। तो ये सारी चीज़ें सऊदी अरब से संबंधित हो जाएगी। और साथ में मैप देखे चले, बहुत इंपॉर्टेंट है। जब भी आप इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ रहे हो तो आपके सामने बगल में एक ऑक्सफोर्ड का मैप खुला होना चाहिए और उसको आप साथ में साथ देखते चलिए। काफ़ी ज़्यादा यहाँ से प्रश्न करंट के साथ साथ आपके ज्योग्राफी से भी संबंधित यहाँ से प्रश्न बन जाते हैं। नेक्स्ट है, नेपाल के नए प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउबा ने जीता विश्वास मत, ठीक है। वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा मतदान, काफ़ी राजनीतिक उथल पुथल चल रहा है नेपाल में, जिसमें वहाँ की जो सरकार थी उसने अपना बहुमत साबित करने में, जो केपी शर्मा ओली की जो सरकार थी वो अपना बहुमत साबित नहीं कर पाई। और इसी के साथ साथ जो नए प्रधानमंत्री शेर बहादुर देउबा देउबा वहाँ के वर्तमान में राष्ट्र प्रधानमंत्री बन गए। इन्होंने अपना विश्वास मत को साबित किया, विश्वास मत को जीता। तो नेपाल के नवनियुक्त प्रधानमंत्री कौन है? शेर बहादुर देउबा। 18 जुलाई 2021 को नेपाल संसद का विश्वास मत हासिल कर लिया है, जिसमें से देखा जाए तो 275 संसदीय प्रतिनिधि सभा में 165 सदस्यों का इनको समर्थन प्राप्त हुआ था। देउबा को नेपाल सुप्रीम कोर्ट के एक माह में विश्वास मत साबित करने के लिए कहा था, जिसको इन्होंने साबित किया विश्वास मत को, और साथ ही साथ सरकार बनाने में ये सफल हुए। कौन? शेर बहादुर देउबा नेपाल के प्रधानमंत्री हैं। देउबा ने 13 जुलाई को रिकॉर्ड, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, रिकॉर्ड पांचवी बार नेपाल के प्रधानमंत्री की शपथ लिया है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और नेपाल काफ़ी ज़्यादा भारत के लिए इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए आप नेपाल को थोड़ा ध्यान में रखते हुए चलिएगा। यहाँ के जो शेर बहादुर देउबा है उन्होंने रिकॉर्ड पांचवी बार जो है वहाँ के प्रधानमंत्री पद की शपथ ली है और इन्होंने बहुमत साबित करने में ये सफल रहे। और किसको उन्होंने? केपी शर्मा ओली को, जो कि वो बहुमत साबित करने में असफल हुए थे। नेक्स्ट है, भूटान में लॉन्च हुआ भारत का भीम यूपीआई। स्टार प्रश्न है फ्रेंड, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये। भीम यूपीआई जो है वो अभी हाल ही में भूटान में लॉन्च किया गया है। तो भारतीय वित्त मंत्री जो कि निर्मला सीतारमन है और जो भूटान के वित्त मंत्री है जिनका नाम है लियोपोनो, ठीक है, लियोनपो लियोनपो नमगे शेरिंग, ठीक है, लियोनपो नमगे शेरिंग ने मिल करके जुलाई 2021 में भूटान में भारत का यूपीआई भीम यूपीआई लॉन्च किया है। इंपॉर्टेंट इसलिए है कि इंटरनेशनल पेमेंट लिमिटेड के अनुसार भूटान भारत पहला देश बन गया है जिसने भारत के भीम यूपीआई के क्यूआर कोड को अपने देश में मान्यता दी है। इसलिए इंपॉर्टेंट बन जाता है कि जो भारत का यूपीआई भीम यूपीआई के क्यूआर कोड को मान्यता देने वाला भूटान जो है वो पहला देश बन गया है, ठीक है, किसके अनुसार? इंटरनेशनल पेमेंट लिमिटेड के अनुसार। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है डेनमार्क में बना दुनिया का सबसे ऊंचा रेत का महल। दुनिया में मोस्ट इंपॉर्टेंट डेनमार्क, कोपेनहेगन राजधानी है इसकी, और डेनमार्क में दुनिया में सबसे ऊंचा, दुनिया का सबसे ऊंचा रेत का महल बनाया गया है।
डेनमार्क में बने दुनिया का सबसे ऊंचे रेत के महल या किले में अब नया गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है वो बनाया है। यह देख लीजिए कितना मीटर ऊंचा है, तो यह देखा जाए इक्कीस दशमलव यानी कि 21.6 मीटर ऊंचा है, जिसको हम फिट में देखें तो 69.4 फीट का है ये। ये रेत का महल वर्ष 2019 में जर्मनी में बने रेत के महल से 3.5 मीटर लंबा है, ठीक है। इसके पहले जो विश्व रिकॉर्ड का था, जो दर्ज था सबसे ऊंचे रेत के महल का, वो जर्मनी के पास था। अब देखा जाए तो डेनमार्क ने उससे भी ऊंचा यानी कि 3.5 मीटर और लंबा, तो इसके पहले जो रहा होगा वो लगभग अट्ठारह दशमलव समथिंग रहा होगा जो जर्मनी में था, और अब वो देखा जाए तो 21.6 मीटर ऊंचा जो है ये रेत का महल है जो कि डेनमार्क में बनाया गया है और जिसमें seventy seven point seventeen point six six metre ऊंचाई का पिछला रिकॉर्ड अपने नाम दर्ज किया था, ठीक है। तो पहले जो रेत का महल था, विश्व का सबसे ऊंचा रेत का महल का दर्जा मतलब जिसको रिकॉर्ड था वो था जर्मनी के पास, जिसमें था 17.66 मीटर वो ऊंचा था। और अब जो कि डेनमार्क में दुनिया का सबसे ऊंचा रेत का महल बन गया है, जिसकी ऊंचाई देख लीजिए तो 21.6 है, ठीक है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। और डेनमार्क की राजधानी क्या है? कोपेनहेगन। यहाँ पे देखें तो एमआईटी हार्वर्ड के रिसर्चर्स ने कोविड नाइन्टीन का पता लगाने के लिए विकसित किया फेस मास्क। तो ये फेस मास्क काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस फेस मास्क के लगाने से आपको पता चल जाएगा कि आपको थोड़ी देर पहले कोरोना हुआ था या नहीं हुआ था, या फिर आप संक्रमित हुए थे तो ये बता देगा। इंपॉर्टेंट ये है कि ये किसके द्वारा विकसित किया गया, तो एमआईटी और हार्वर्ड के जो हार्वर्ड के रिसर्चर्स हैं उनके द्वारा ये किया गया है। तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी और एमआईटी के रिसर्चर्स ने एक नया फेस मास्क विकसित किया है जो यह पता लगा सकता है कि पहनने वाले को लगभग 90 मिनट के भीतर कोविड नाइन्टीन का इन्फेक्शन हुआ था या नहीं हुआ था। अगर आपको डेढ़ घंटे के भीतर इन्फेक्शन हुआ होगा तो ये फेस मास्क जो कि एमआईटी और हार्वर्ड के रिसर्चर्स के द्वारा विकसित किया गया है, ये फेस मास्क आपको बता देगा। इस फेस मास्क को हार्वर्ड यूनिवर्सिटी और मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में institute for biological inspired engineering के इंजीनियर्स के द्वारा डिज़ाइन किया गया है। यह फेस मास्क जो है, ये मास्क छोटे और डिस्पोजेबल सेंसर के साथ एम्बेडेड होते हैं, जिन्हें कपड़ों में भी शामिल किया जा सकता है या फिर अन्य वायरसेस का पता लगाने के लिए अनुकूलित किया जा सकता है। तो इंपॉर्टेंट ये है जो फेस मास्क है किसके द्वारा विकसित किया गया है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है, दक्षिण अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति जैकब जुम्बा को 15 महीने की सजा। पूछ सकता है कि हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति को वहां के न्यायालय के अवमानना के लिए 15 महीनों की सजा दी गई है, तो वो है दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति थे जिनका नाम है जैकब जुम्बा। तो दक्षिण अफ्रीका के उच्चतम न्यायालय ने न्यायालय ने देश के पूर्व राष्ट्रपति जैकब जुम्बा को अदालत की अवमानना के लिए 15 महीने की कैद की सजा सुनाई है। पिछले वर्ष नवंबर में स्टेट कैप्चर में जांच आयोग के समक्ष सुनवाई का बहिष्कार करने, फिर इनमें शामिल होने से इनकार करने के लिए उन्हें सजा सुनाई। देखिए वहाँ पे एक कैप स्टेट कैप्चर में जांच आयोग का गठन, जो जांच आयोग के समक्ष सुनवाई का इन्होंने बहिष्कार किया था, इसमें शामिल होने से इन्होंने इनकार कर दिया था, जिसके वजह से वहाँ की सुप्रीम कोर्ट ने, वहाँ के उच्च न्यायालय ने इसे कानून का यानी कि अदालत के अवमानना माना और उन्हें पंद्रह महीने की क्या कर दिया, कैद की सज़ा सुना दी। जैकब जुम्बा 2009 से लेकर के 2018 तक दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति पद पे रहे हैं, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा 2009 से लेकर के 2018, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, कहाँ के राष्ट्रपति को वहाँ के उच्चतम न्यायालय के द्वारा सजा दी गई है पंद्रह महीनों की, तो दक्षिण अफ्रीका के पूर्व राष्ट्रपति जैकब जुम्बा को, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। चीन ने तिब्बत में पहली पूर्ण विद्युत्कृत बुलेट ट्रेन का किया उद्घाटन। तो पहली जो है चीन में तिब्बत में पहले पूर्ण विद्युत्कृत बुलेट ट्रेन का उद्घाटन किया है चीन ने तिब्बत में। तो चीन ने 25 जून 2021 को तिब्बत के सुदूर हिमालय क्षेत्र में अपना पहला पूर्ण विद्युत्कृत बुलेट ट्रेन का उद्घाटन या फिर संचालन शुरू कर दिया है, जो कि प्रांतीय राजधानी लहासा को इंगची, ठीक है, इंगची को जोड़ती है। राजधानी जो राजधानी है, प्रांतीय राजधानी लहासा को किससे जोड़ेगा? इंग इंगची को जोड़ता है, जो अरुणाचल प्रदेश के करीब रणनीतिक तौर पर स्थित एक तिब्बती सीमावर्ती शहर है। देखिए ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये हो जाता है क्योंकि ये अरुणाचल प्रदेश के करीब ही इसको चलाया जा रहा है, तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो ये पहली जो है तिब्बत में पहली पूर्ण विद्युत्कृत बुलेट ट्रेन का उद्घाटन किया है चीन ने। ये चीज़ बहुत ज़्यादा तो हम नहीं कहेंगे, लेकिन फिर भी अब एक बार देख लो कि किसके द्वारा किया गया, चीन में किया गया, तिब्बत में, ठीक है। नेक्स्ट है कि ये चीज़ इंपॉर्टेंट कर लेना कि किसको जोड़ा गया है, लहासा को, जो वहाँ की प्रांतीय राजधानी लहासा और इंगची को जोड़ा गया है, जोड़ती है ये जो ट्रेन की। यहाँ पे देखा जाए इजराइल ने किया हवाई लेज़र गन का सफल परीक्षण। तो किस देश के द्वारा हवाई लेज़र गन का सफल परीक्षण किया गया है? इजराइल के द्वारा किया गया है। तो इजराइल प्रयोग के दौरान, इजरायली प्रयोग के दौरान लेज़र वेपन ने तीन फुट की दूरी से ड्रोन विमान को मार गिराया, लेकिन इसे बनाने वाले वैज्ञानिक का दावा है कि जब सिस्टम पूरी तरीके से तैयार हो जाएगा तो करीब 20 किलोमीटर दूरी से भी ड्रोन विमानों को तबाह किया जा सकेगा। देख रहे हैं अभी तीन फुट की दूरी पे जो ड्रोन विमान को इसने मार गिराया था हवाई लेज़र गन, लेकिन जो वहाँ के वैज्ञानिकों का ये दावा है कि जब ये पूरी तरीके से तैयार हो जाएगा ये सिस्टम, तो ये 20 किलोमीटर दूरी पे भी जो ड्रोन विमान होंगे उनको भी ये तबाह कर देगा। तो ध्यान रखिएगा हवाई लेज़र गन का सफल परीक्षण किया है इसराइल ने किया है। इब्राहिम अयासी चुने गए ईरान के आठवें राष्ट्रपति। तो ध्यान रखिएगा ईरान के जो आठवें राष्ट्रपति हैं वो चुन कहाँ के हैं? ईरान के आठवें राष्ट्रपति कौन बने? इब्राहिम यासी। तो ईरान के अति रूढ़िवादी मौलवी और न्यायपालिका प्रमुख इब्राहिम रायसी को देश के आठवें राष्ट्रपति के तौर पे चुना गया है। तो देश के आठवें राष्ट्रपति हैं इब्राहिम रायसी। और इब्राहिम रायसी पदभार ग्रहण करने से पहले संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा वर्ष 2019 में स्वीकृत होने वाले पहले ईरानी राष्ट्रपति बन गए हैं। तो याद रखिएगा, ये पहले ईरानी राष्ट्रपति हैं जिनको वहाँ के यानी कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका की सरकार के द्वारा स्वीकृति दिया गया है, इब्राहिम रायसी। और ये काफ़ी अति रूढ़िवादी मौलवी और वहाँ की जो न्यायपालिका के प्रमुख थे। तो ध्यान रखिएगा, आठवें जो है राष्ट्रपति कहाँ के बने, तो इब्राहिम राइसी कहाँ के राष्ट्रपति बने? ईरान के राष्ट्रपति बने। कौन से नंबर के हैं ये? आठवें नंबर के। इंपॉर्टेंट इसलिए ये प्रश्न बन सकता है क्योंकि यहाँ के संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा ये पहले जो है स्वीकृत होने वाले पहले ईरानी राष्ट्रपति बने हैं। ठीक है, नेक्स्ट है अल्बेनिया, ब्राज़ील, गैबॉन, घाना और यूएई का यूएनएससी के, के लिए चुनाव। ठीक है, तो ये यूनाइटेड नेशन देखा जाए, जो यूनाइटेड नेशन, हम्म, तो संयुक्त राष्ट्र महासभा ने पचहत्तरवें सत्र के दौरान अल्बेनिया, ब्राज़ील, गैबनॉन, गैबॉन, घाना और संयुक्त अरब अमीरात को संयुक्त सुरक्षा परिषद के पांच अस्थायी सदस्य के रूप में चुना है। फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं जो आपका यूएनएससी जो है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो है, जिसकी स्थापना संयुक्त राष्ट्र चार्टर, चार्टर के द्वारा किया गया था, इसमें क्या है, पांच अस्थायी सदस्य हैं। पांच अस्थायी सदस्य कौन कौन से हैं फ्रेंड? ब्रिटेन है, फ्रांस है, रसिया है, यूएस यानी कि अमेरिका है और चीन है। ठीक है, ये आप याद रख सकते हैं, इसको आप कोड बना लीजिए कि Britain, France, Russia, America, China जो है ये अस्थायी सदस्य हैं पांच। और देखिए दस जो है अस्थायी सदस्य होते हैं, पंद्रह टोटल सदस्य होते हैं। और ये जो दस अस्थायी सदस्य हैं वो दो वर्षों के लिए अस्थायी सदस्य के रूप में शामिल किए जाते हैं। ध्यान रखिएगा इनका दो वर्षों का कार्यकाल होता है, जिसमें देखा जाए अभी हाल ही में ये अस्थायी सदस्य जो है वो शामिल किए गए हैं। कौन से? ये आपके अल्बेनिया, ब्राज़ील, गैबॉन, घाना, संयुक्त अरब अमीरात को। ठीक है, ये पांच अस्थायी सदस्य के रूप में चुना गया है। इसमें देखा जाए तो निर्वाचित सदस्य अपना कार्यकाल एक जनवरी से शुरू करेंगे और देखा जाए दो वर्ष के लिए है तो एक जनवरी पूरा और पूरा एक तेईस यानी कि शुरू करेंगे, उनके पास इकतीस दिसंबर 2023 तक का सुरक्षा परिषद में अस्थायी के सदस्य, अस्थायी सदस्य होते हैं। जैसा कि हमने बताया कि जो ये दस जो सदस्य होते हैं अस्थायी सदस्य के रूप में, वो दो वर्षों के कार्यकाल के लिए चुने जाते हैं। ठीक है, बाकी पाँच परमानेंट मेंबर हैं, ये चीज़ आपको नाम पता होना चाहिए। तो ये पांचों देश जो है जो अभी हाल ही में यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के सदस्य अस्थायी सदस्य रूप में चुने गए हैं, ये आपको नाम पता होना चाहिए। ठीक है, और वैसे इनका काम क्या होता है यूनाइटेड सिक्योरिटी काउंसिल का? अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा कायम करना है ना, ये इनका काम है। नेक्स्ट है कि नफ्ताली बेनेट इजराइल के नए प्रधानमंत्री बने हैं। देखिए वहाँ के जो पूर्व प्रधानमंत्री थे बेंजामिन नेतन्याहू को वहाँ पे काफ़ी वहाँ पे राजनीतिक स्थिरता का स्थिर वहाँ पे माहौल हो गया था। उसके बाद बेंजामिन नेतन्याहू के बाद वहाँ के नए प्रधानमंत्री बने, वो बना है नेफ्ताली बेनेट। तो आपको पता होना चाहिए, देखिए ईरान में नए राष्ट्रपति बने हैं, प्रधानमंत्री इजराइल में बने हैं। कौन बने हैं? ये दक्षिणपंथी यामिनी पार्टी के थे, 49 वर्षीय नेफ्ताली बेनेट इजराइल के नए प्रधानमंत्री बने हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, अमेरिका ने टिकटॉक और वीचैट पर लगे प्रतिबंध को हटा दिया। ठीक है, वहाँ की जो सरकार थी उसने अभी जो वर्तमान में सरकार आई है वो जो बिडेन के नेतृत्व में वहाँ पे जो टिकटॉक और वीचैट पे प्रतिबंध लगा था उसको हटा दिया है। तो पूर्व राष्ट्रपति के द्वारा ये फैसला लिया गया था। जो डोनाल्ड ट्रंप थे उन्होंने चाइना से काफ़ी ज़्यादा देखा जाए तो चाइना के और अमेरिका के संबंध काफ़ी बिगड़ से रहे थे, बिगड़ गए थे एक दूसरे के, अभी भी उतने वो नहीं हैं, लेकिन जो काफ़ी सख्त जो रवैया अपना रहे थे वहाँ के पूर्व प्रधान पूर्व राष्ट्रपति जो आपके डोनाल्ड ट्रंप, उसी को ध्यान में रखते हुए डोनाल्ड ट्रंप के फैसले को बदला है किसने, जो वर्तमान की वहाँ की सरकार है जिनका नेतृत्व कौन कर रहे हैं, जो बिडेन कर रहे हैं। तो राष्ट्रपति जो है एक कार्यकारी आदेश पर हस्ताक्षर किया जिसमें टिकटॉक और वीचैट समेत कई चीनी ऐप्स पर ट्रंप द्वारा लगाए गए प्रतिबंध को रद्द कर दिया गया। इसके तहत ही बाइडेन प्रशासन ने चीन के इन एप्लीकेशन से संबंधित राष्ट्रीय सुरक्षा खतरों की पहचान करने के लिए खुद समीक्षा करने का फैसला लिया। क्योंकि आपको पता है कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो पूर्व राष्ट्रपति थे उन्होंने राष्ट्रीय हित को ध्यान में रखते हुए, राष्ट्रीय सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए इन सारे ऐप को, चीनी ऐप को बैन किया था। लेकिन अब यहाँ की जो अभी वर्तमान सरकार है जो बिडेन के नेतृत्व में, उन्होंने इस फैसले को रद्द कर दिया और उन्होंने बोला कि जो अगर इस सब चीज़ों से, इन ऐप से संबंधित जो चुनौतियाँ आ रही है, सुरक्षा संबंधित जो चुनौतियाँ आ रही है, उनकी स्वयं प्रतीक्षा, स्वयं जो है समीक्षा करेंगे और वर्तमान में इन सारे जो है जो प्रतिबंध लगा था उनको रद्द कर दिया गया है। नेक्स्ट है कि ओपन स्काई संधि से रूस हुआ बाहर। पहले अमेरिका हुआ बाहर ओपन स्काई संधि से, अब रूस भी हो गया है बाहर। इंपॉर्टेंट ये है हमारे लिए जानने के लिए ओपन स्काई संधि क्या है। तो जो रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने एक नए कानून पर हस्ताक्षर किया है जिसपे रूस जो है औपचारिक रूप से ओपन स्काई हथियार नियंत्रण समझौते से बाहर आ गया है। जबकि अमेरिका इस संधि से पहले ही 2020 में ही कहा जाता था अमेरिका जो है इस संधि से बाहर हो गया था और अब रूस भी हो गया। इन्हीं दोनों देशों के बीच में हुआ था कि हम एक तरीके से ओपन स्काई में जा करके, चूँकि आपको पता है शीत युद्ध के दौरान जो दोनों देश थे वो आपस में एक दूसरे को काउंटर करने के लिए व्यापक पैमाने पर हथियारों का निर्माण करते थे, तो एक दूसरे के एक तरीके से विश्वास को बनाए रखने के लिए कि आप हमारे क्षेत्र पे हवाई आ, मतलब माध्यम से निरीक्षण कर सकेंगे कि हम कोई ऐसा काम तो नहीं कर रहे हैं जो आपके लिए आपके हित को प्रभावित करता हो। ये ट्रीटी की गई थी ओपन स्काई ट्रीटी। तो ये जो है जिसमें अभी हाल ही में पहले अमेरिका निकला, उसको ध्यान में रखते हुए रूस भी निकल गया। तो खुला आकाश समझौता जो ओपन स्काई ट्रीटी है वो अमेरिका रूस सहित 35 देशों के बीच में हवाई निगरानी एरियल सर्वेलेंस फ्लाइट के लिए एक संधि है, जिसमें नाटो के सदस्य देश भी शामिल है। ठीक है, नाटो में 30 सदस्य हैं। ठीक है, ये चीज़ है। तो ये नाटो में 30 सदस्य हैं, ये भी है, और साथ ही साथ 35 या टोटल कितने हैं ओपन स्काई ट्रिटीज़ में। अब देखा जाए तो रूस निकल गया और अमेरिका निकल गया, 33 देश बचे, 30 तो आपके नाटो के हो गए, 3 अन्य देश हैं। तो यह संधि देखा जाए 2002 में हस्ताक्षर किया गया था, शीत युद्ध की समाप्ति हो चुकी थी, अमेरिका विश्व शक्ति के रूप में उभर चुका था, उसी के बाद से ये संधि हुई। तो इस संधि का उद्देश्य आपसी समझ को बढ़ाना है और सभी प्रतिभागियों में विश्वास उत्पन्न करना है। जैसा कि हमने बताया, एक दूसरे के प्रति अविश्वास था, उसको ध्यान में रखते हुए कि नहीं, हम ऐसा कोई भी काम नहीं करेंगे, ऐसा कोई भी हथियारों का निर्माण नहीं करेंगे जो आपके देश को प्रभावित करेगा। इन सबको ध्यान में रखते हुए जब शीत युद्ध की समाप्ति हुई, उसके बाद इन दोनों देशों ने मिलकर के ओपन स्काई संधि पर जो है समझौता किया, जिसमें वर्तमान में अब देखिए इन दोनों देशों के निकल जाने के बाद 33 देश बचे। ये इंपॉर्टेंट है ओपन स्काई संधि। ठीक है, नेक्स्ट है कि अब्दुल्ला राशिद संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष निर्वाचित हुए हैं। अब्दुल्ला राशिद संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष इंपॉर्टेंट है। तो ये मालदीव के जो विदेश मंत्री हैं अब्दुल्ला राशिद को संयुक्त राष्ट्र महासभा के सेवेंटी सिक्सवें सत्र का अध्यक्ष चुना गया है। उनका कार्यकाल 2021 से शुरू होकर के 2022 तक चलेगा। तो ये मालदीव के हैं कौन? अब्दुल्ला राशिद, वहाँ के विदेश मंत्री हैं अब्दुल्ला राशिद, जो कि सेवेंटी सिक्सवें सत्र के अध्यक्ष हैं ये अब्दुल्ला राशिद यूनाइटेड नेशन के। और राशिद तुर्की के राजनयिक वोल्कान बोजरिक का स्थान लेंगे। किसका लेंगे? जो कि पचहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष से। इंपॉर्टेंट है वोल्कान बोजकीर जो है, वोल्कान बोजकीर जो है तुर्की के राजनयिक थे, जो कि पचहत्तरवें सत्र के अध्यक्ष थे। अब जो कि सेवेंटी सिक्सवें सत्र के अध्यक्ष कौन हो गए? मालदीव के विदेश मंत्री, जिनका नाम है अब्दुल्ला राशिद। ये पहली बार है जब मालदीव संयुक्त राष्ट्र महासभा के कार्यकाल पर काबिज है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। ये पहला मौका मिल रहा है मालदीव को कि वो संबोधित कर रहा है, अध्यक्षता कर रहा है यूनाइटेड नेशन के, जो कि महासभा के जनरल असेंबली की अध्यक्षता मालदीव के द्वारा पहली बार की जा रही है और वहाँ के विदेश मंत्री अब्दुल्ला राशिद के द्वारा किया जा रहा है, जिन्होंने किसका स्थान लिया? तुर्की के राजनयिक वोल्कान तोजकीर का स्थान लिया। ठीक है, मैं बार बार रिपीट इसलिए कर रही हूँ, याद कर लो, जितनी बार बार रिपीट हुआ, कुछ बच्चे भी इस पर भी ऑब्जेक्शन कर लेंगे कि आप बस बताते चलिए, नहीं, मैं उनको भी ध्यान में रखते चल रही हूँ जिन्होंने जिन्हें नहीं याद है, मैं सबको एक साथ लेकर के चल रही हूँ, इसलिए मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ ताकि आपको याद हो जाए। यूएन यानी कि चीन में H ten N three bird flu का दुनिया का पहला मामला, पहला मानव मामला सामने आया। स्टार प्रश्न, स्टार प्रश्न आपको ऐसे दे देगा कि एच टेन एन थ्री क्या है, यानी कि जो भी हाल ही में ऐसे भी दे देगा कि हाल ही में जो चीन में जो एक बर्ड फ्लू आया है, जो दुनिया का पहला मानव मामला दर्ज हुआ है, उसका नाम क्या है, तो H ten N three bird flu है वो, ये नाम आपको पता होना चाहिए। तो चीन के पूर्वी प्रांत जियांगसू में इकतालीस वर्षीय व्यक्ति को इस बर्ड फ्लू के स्ट्रेन से संक्रमित होने पर एच वन, यहाँ पे फ्रेंड एच टेन होना चाहिए, तो H ten N three bird flu का पहला मामला जो सामने आया है। फ्रेंड यहाँ पे कंफर्म कर लेते हैं थोड़ा। हम्म फ्रेंड ये चीज़ यहाँ पे ये करेक्ट है, ये इनकरेक्ट लिखा हुआ है, ये एच टेन एन थ्री है, ठीक है, एच टेन एन थ्री ही है, ये गलत यहाँ पे है। तो यहाँ पे देखिएगा कि एच टेन एन थ्री जो है वो पोल्ट्री में काम रोजजनक या कम गंभीर वायरस है, इसके बड़े पैमाने पर संचरण का जोखिम बहुत कम है। तो याद रखिएगा ये पहला मामला है जो कि मानव में पाया गया है, दुनिया का ये पहला मामला दर्ज हुआ है जो कि मानव में पाया गया है। कौन सा ये बर्ड फ्लू है? एच टेन एन थ्री है, ठीक है। नेक्स्ट है कि बशर अल असद चौथे कार्यकाल के लिए बने सीरिया के राष्ट्रपति। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। देखिए हम लोगों ने अभी ईरान में देखा, हम लोगों ने राष्ट्रपति देखा, प्रधानमंत्री देखा, इसराइल में देखा, हम लोगों ने और भी एक दो जगह पे देखा, और अभी देखिए सीरिया के नए राष्ट्रपति बन गए हैं बशर अल असद। इनका चौथा कार्यकाल है बशर अल असद का। सीरिया के चौथे कार्यकाल के लिए सीरिया के राष्ट्रपति बने हैं सीरिया के ये फिर से बशर अल असद उन्नीसवें राष्ट्रपति हैं और लगातार ये जो है चौथे कार्यकाल के लिए इनको फिर से चुना गया है बशर अल असद, ठीक है। नेक्स्ट है चीन रूस की सबसे बड़ी ऊर्जा परियोजना। चीन और रूस की सबसे बड़ी ऊर्जा परियोजना कहाँ पे स्थापित की जा रही है? तो चीन और रूस की सबसे बड़ी परमाणु ऊर्जा लॉन्च किया है 2018 में। दोनों देशों ने परमाणु ऊर्जा सहयोग परियोजना पर हस्ताक्षर किया था। समझौते के तहत सुदापू परमाणु ऊर्जा संयंत्र की इकाई तीन और इकाई चार और ताइवान तिया, तियानवान परमाणु ऊर्जा संयंत्र की इकाई सात और इकाई आठ के निर्माण पर सहमत हुआ है। तो ध्यान रखिएगा ये जो एक परमाणु ऊर्जा संयंत्र है जिसका नाम क्या है, सुदापू, सुदापू परमाणु ऊर्जा संयंत्र, और इसी के साथ साथ तियानवान जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र है इन दो देशों के, किन दो देशों के बीच में है? तो ये चीन और रूस के बीच में इन दो देशों से संबंधित जो है निर्माण का निर्माण पर सहमत बने हैं ये सुदापू परमाणु ऊर्जा संयंत्र और इसी के साथ साथ तियानवान परमाणु ऊर्जा संयंत्र चीन और रूस के बीच में। तो ऐसे भी ध्यान रखिएगा ऊर्जा संयंत्र के नाम इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और किस देश में इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और ये सबसे बड़ी जो है परमाणु ऊर्जा परियोजना लॉन्च की गई है किन देशों के बीच में, चीन और रूस के बीच में, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कि एंड्रियाज मेजा ने जीता मिस यूनिवर्स 2020 का खिताब। तो मिस यूनिवर्स 2020 कौन है? एंड्रियाज मेजा है। तो ये मैक्सिको की हैं। पूछता है कि किस देश की मिस यूनिवर्स बनी है, मैक्सिको की बनी है, जिनका नाम देखा जाए तो एंड्रियाज मेजा है। ये 2020 का खिताब इन्होंने जीता है। मिस यूनिवर्स ने इस वर्ष सिक्सटी नाइनवें संस्करण का मेजबान जो था मिस यूनिवर्स के इस 69वें संस्करण की मेजबानी देखा जाए कहाँ पे हुई थी? अमेरिका के फ्लोरिडा में किया गया था। तो अमेरिका के फ्लोरिडा में 69वें संस्करण की मेजबानी मिस यूनिवर्स की किया गया है, जिसमें मैक्सिको की एंड्रियाज मेजा जो है वो मिस यूनिवर्स बनी है। इसे पहली बार 2020 में कोविड महामारी के कारण रद्द किया गया था। क्योंकि कोविड महामारी के कारण बहुत सारी चीज़ें पहली बार हुई हैं, बहुत सारे जो सम्मेलन किए गए थे रद्द किए गए थे, इसमें मिस यूनिवर्स की प्रतियोगिता को भी कुछ समय के लिए रद्द कर दिया गया था। और ये जो हुआ अमेरिका के फ्लोरिडा में हुआ है 69वां संस्करण, जिसमें मैक्सिको की एंड्रियाज मेजा जो है वो मिस यूनिवर्स बनी है। इससे मिस इंडिया एडलाइन कैस्टलिनो ने शीर्ष चार में जगह बनाई, ठीक है। नेक्स्ट है, बुद्ध पूर्णिमा पर वर्चुअल बैसाख वैश्विक समारोह आयोजित किया गया है। और इसमें देखें तो किसने इसका संबोधित किया है, चूँकि प्रधानमंत्री जी ने इसको संबोधित किया था इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो ये वर्चुअल वैसाख जो वैश्विक समारोह आयोजित किया गया है बुद्ध पूर्णिमा पे, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा बुद्ध पूर्णिमा पर वर्चुअल वैसाख वैश्विक समारोह को संबोधित किया, जिससे देश भर में 50 से अधिक प्रमुख बौद्ध धर्मगुरुओं ने भी इस समारोह को संबोधित किया। समारोह का आयोजन किसके द्वारा किया गया था? संस्कृत मंत्रालय द्वारा अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध परिसंघ के सहयोग के द्वारा किया गया था, ठीक है। इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसको संबोधित किया था प्रधानमंत्री जी ने, जिसमें देश भर के 50 से अधिक जो है वो बौद्ध धर्मगुरुओं ने समारोह को संबोधित किया और इसका आयोजन किया गया था संस्कृत मंत्रालय के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध परिसंघ के सहयोग से। नेक्स्ट, अमेरिका ने इथोपिया और इरिट्रिया पर लगाए प्रतिबंध। फ्रेंड, इथोपिया और इरिट्रिया जो कि पूर्वी अफ्रीका का देश है और यहाँ के इन दोनों देशों की जो सीमाओं के बॉर्डर पे एक क्षेत्र है जिसको लेकर के इथोपिया और इरिट्रिया पे जो है ये दोनों आपस में संघर्ष करते रहते हैं। और अमेरिका ने चूंकि इनको चेतावनी दिया था कि ये संघर्ष खत्म कर दो, लेकिन ये जारी रखें, जिसकी वजह से अमेरिका ने इन पर प्रतिबंध लगा दिया है। तो देखिए, अमेरिका ने इथोपिया और इरिट्रिया के अधिकारियों पर वीज़ा प्रतिबंध लगा दिया है, जिस पर इथोपिया के देखा जाए टाइग्री क्षेत्र, ये इंपॉर्टेंट है, टाइग्री क्षेत्र में छः महीने पुराने युद्ध को बढ़ाने का आरोप है, ठीक है। तो इथोपिया का ये क्षेत्र है टाइग्री क्षेत्र, जिसपे जिसको लेकर के इथोपिया और इरिट्रिया जो है वो आपस में एक दूसरे से संघर्ष कर रहे हैं। और चूंकि ये युद्ध फिर से बढ़ गया है, आरोप लग, आरोप लगाया जा रहा है इथोपिया पे, तो ये कौन सा, ये प्लेस इंपॉर्टेंट है कि जो टाइग्री क्षेत्र है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि किन दो देशों के विवाद का कारण बना है, इथोपिया और आपके इरिट्रिया। पूर्वी अफ्रीका का ये देश है इथोपिया, इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, ये सारे मैपिंग करते चलो। और अमेरिका ने चूंकि इस पर प्रतिबंध लगाया है, इनके राजनयिकों पर, इनके अधिकारियों पर वीज़ा प्रतिबंध लगा दिया है, इसलिए चर्चा में है। तो अमेरिका का आरोप है कि उन्होंने टाइग्रिस क्षेत्र में शत्रुता समाप्त करने के लिए सार्थक कदम नहीं उठाया है। साथ ही इथोपिया पर आर्थिक और सुरक्षा प्रतिबंध भी लगाया है। हालांकि उन्हें स्वास्थ्य, भोजन और शिक्षा के लिए मानवीय सहायता देना जरूरी जारी रखा है, ठीक है। तो ये आपके लिए प्लेस इंपॉर्टेंट है।
यहाँ से प्रश्न पूछ सकता है कि हाल ही में जो है टाइग्रिस क्षेत्र जो है वो चर्चा में रहा है, किन दो देशों में है, किन दो देशों के विवाद का कारण है, तो इथोपिया और इरिट्रिया। ये प्लेस जो है वो देखेंगे तो उत्तरी क्षेत्र में है इथोपिया के, उसके उत्तर में देखेंगे इरिट्रिया है। नेक्स्ट है हमारा अमेरिका में 12 से 15 वर्ष के बच्चों के लिए फाइजर कोविड वैक्सीन को मंजूरी। जो फाइजर कोविड वैक्सीन है वो अमेरिका में 12 से 15 वर्ष के जो बच्चे हैं उनको लगाई जा सकती है। तो संयुक्त राज्य अमेरिका के खाद्य और दवा प्रशासन फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन ने 12 से 15 साल के उम्र के बच्चों के लिए फाइजर की कोरोना वैक्सीन के आपात इस्तेमाल को मंजूरी दे दिया है, ठीक है। तो फाइजर इस्तेमाल, जो फाइजर वैक्सीन है कोरोना संबंधित, वहाँ अमेरिका में 12 से 15 साल के बच्चों को भी अब लगाई जा सकती है। वहाँ के जो अमेरिका के जो खाद्य और दवा प्रशासन ने इसकी मंजूरी दी है। नेक्स्ट है कि गिर्लोमो लासो बने इक्वाडोर के राष्ट्रपति। ये देखो नियुक्तियाँ आपको पता होनी चाहिए। गिर्लोमो लासो जो है इक्वाडोर के राष्ट्रपति बने हैं। इक्वाडोर जो कि आप देखेंगे दक्षिणी अमेरिका के पूर्व पश्चिमी तट पे है, इसको इक्वा का डोर कहा जाता है, जो इक्वेटर जाती है उसी का डोर कहा जाता है, इसीलिए इसका नाम इक्वाडोर है। और यहाँ के राष्ट्रपति बने हैं गिर्लोमो लासो। राष्ट्रपति पद ग्रहण किया है। चौदह वर्षों में देश में पहले दक्षिणपंथी राष्ट्रपति बने हैं। गिर्लोमो लासो एक बैंकर, व्यवसायी, लेखक और राजनीतिक हैं। और ये देखा जाए तो 47वें राष्ट्रपति हैं इक्वाडोर के। कौन है आपके? गिर्लोमो लासो, ठीक है, ये इक्वाडोर के राष्ट्रपति हैं, 47वें राष्ट्रपति हैं और ये पहले दक्षिणपंथी राष्ट्रपति बने हैं। नेक्स्ट है मॉडर्ना कोविड 19 वैक्सीन के उपयोग के आपातकालीन प्राधिकार को डब्ल्यू एच ओ की मान्यता प्राप्त। ठीक है, ये मॉडर्ना जो वैक्सीन है उसको डब्ल्यू एच ओ की मान्यता प्राप्त हो गई है आपातकालीन प्राधिकार को। और यहाँ देखा जाए डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने मॉडर्ना कोरोना वायरस वैक्सीन को आपातकालीन उपयोग प्राधिकरण प्रदान करते हुए वैक्सीन को मंजूरी और सूचीबद्ध कर दिया है। मॉडर्ना वैक्सीन के खुराक AstraZeneca, SK bio, Janssen, Pfizer BioNTech, Serum Institute of India की खुराक सहित डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन की आपातकालीन उपयोग टीकों की सूची में शामिल हो गया है, ठीक है। तो कौन-कौन है आपातकालीन स्थिति में जो टीके शामिल किए गए हैं वो देखा जाए तो एस्ट्रोजेनिक एसिक है, एसिक बायो है, जेसेंस है, फाइबर बायो, फाइबर बायोनटेक है और ये जो सीरम इंस्टीट्यूट की जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की जो खुराक है, इन सब में जो आपातकालीन उपयोग टीकों में शामिल कर दिया है किसको? मार्डोना को, सॉरी मॉडर्ना को, ठीक है, ये शामिल किया गया है। मॉडर्ना कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को शामिल किया गया है। नेक्स्ट है कि मिस्र की राजधानी काहिरा में लास्ट गोल्डन सिटी की खोज किया गया। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, लास्ट गोल्डन सिटी की खोज किस देश में किया गया? मिस्र में किया गया। मिस्र में भी कहाँ? वहाँ की राजधानी काहिरा में किया गया। तो मिस्र के पर्यटन और पुरावेश मंत्रालय लास्ट गोल्डन सिटी की खोज किया है कहाँ पे? मिस्र की राजधानी काहिरा में, ठीक है। लास्ट गोल्डन सिटी चर्चा में थी या खोज गई कहाँ पे की गई? मिस्र की राजधानी काहिरा में। डायरेक्ट ये सब वन लाइनर प्रश्न है। नेक्स्ट है यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात के परमाणु ऊर्जा संयंत्र का वाणिज्यिकी संचालन शुरू हुए शुरू, ठीक है। तो यूएई यानी कि जो आपका यूनाइटेड अरब अमीरात में जो पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र का वाणिज्यिक संचालन शुरू किया गया है। तो संयुक्त अरब अमीरात ने अमीरात में बराक परमाणु ऊर्जा संयंत्र ने जो बराक ऊर्जा परमाणु ऊर्जा संयंत्र ने अप्रैल 2021 में अपना वाणिज्यिक परिचालन को शुरू किया है। यूएई की राजधानी अबू धाबी के अल डफरा क्षेत्र में स्थित बाराकाह परमाणु ऊर्जा संयंत्र संयुक्त अरब अमीरात का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो बाराकाह परमाणु ऊर्जा संयंत्र, यहाँ पे बाराकाह होना चाहिए था परमाणु ऊर्जा संयंत्र, ये संयुक्त अरब अमीरात का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र। तो ऐसे पूछ सकता है कि देखिए फ्रेंड, ऐसे घुमा के पूछता है कि बाराकाह परमाणु ऊर्जा संयंत्र जो है वो किस देश का परमाणु ऊर्जा संयंत्र है? ये संयुक्त अरब अमीरात का और ये वहाँ का संयुक्त अरब अमीरात का पहला परमाणु ऊर्जा संयंत्र है, ठीक है, जिसको अभी हाल ही में वहाँ के द्वारा यानी कि यूएई का ये पहला वाणिज्यिक संचालन रूप से इसको शुरू कर दिया गया है। तो आपको ये परमाणु ऊर्जा संयंत्र का नाम पता होना चाहिए, बाराका परमाणु ऊर्जा संयंत्र। इस परमाणु संयंत्र को पूरा होने पर इसमें कुल क्षमता में देखा जाए तो five point six zero zero megawatt के सोत चार रिएक्टर होंगे जो यहाँ की मांग को लगभग 25 प्रतिशत पूरा करेंगे और हर साल 21 मिलियन टन कार्बन उत्सर्जन को रोकने में सक्षम होंगे, ठीक है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, खासकर ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, बाराका परमाणु ऊर्जा संयंत्र। नेक्स्ट है कि न्यूजीलैंड में गर्भपात स्टील बर्थ के लिए शोक अवकाश कानून पारित, ठीक है। गर्भपात जो वहाँ पे शोक अवकाश कानून पारित किया गया है, शोक दिवस शोक मनाया जाएगा। तो यहाँ पे न्यूजीलैंड की संसद द्वारा सर्वसम्मति से ऐसे कानून को मंजूरी दी गई है जो उन जोड़ों को जिन्होंने गर्भपात या स्टील बर्थ मृत प्रसव का सामना करना पड़ा है, उन्हें तीन दिवस का, तीन दिन का सवेतन अवकाश, वेतन भी दिया जाएगा, अवकाश भी दिया जाएगा। जिन जिन जोड़ों ने अभी हाल ही में गर्भपात या स्टील बर्थ जाते मृत प्रसव, जो कि मृत प्रसव जो बच्चा जो है पेट में ही जो है उसकी डेथ हो जाती है, जो मर जाता है और उसकी जब डिलीवरी होती है तो वो उसी को क्या कहा जाता है, स्टील बर्थ कहा जाता है। अगर ऐसे किसी जोड़े को ऐसी चीज़ें हुई हैं, इस चीज़ों का उनको सामना करना पड़ा, तो वहाँ की सरकार के द्वारा वो सवेतन जो है अवकाश दिया जाएगा। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि किस देश के द्वारा गर्भपात या स्टील बर्थ के लिए शोक अवकाश प्रदान कानून पारित किया गया है, न्यूजीलैंड के द्वारा किया गया है। कानून में देखा जाए तो माताओं, उनके जीवन साथी के साथ साथ उनके माता पिता, उन माता पिता पर भी लागू होगा जो सैरोगेसी या बच्चे को गोद लेने की योजना बना रहे थे। इसके साथ ही न्यूजीलैंड इस तरह का लाभ प्रदान करने वाला दुनिया का दूसरा देश बन गया। भारत ऐसा एकमात्र अन्य देश है जहां ऐसे कानून पहले लागू हो चुके। देख रहे हैं हमारे यहाँ ऑलरेडी ऐसे कानून हैं जो कि सवेतन अवकाश देता है किस स्थिति में अगर गर्भपात हो गया है किसी जोड़े को, मतलब किसी महिला को, या फिर स्टील बर्थ हो गया है किसी जोड़े को, तो ऐसे जोड़े को जो कि उनकी माताओं को, उनके जीवन साथी को, साथ ही साथ उन माताओं पिताओं को जिन्होंने सैरोगेसी या बच्चे को गोद लिया है, उनको इस तरह की समस्या आई हो तो ऐसे समस्या में भारत में भी अवकाश दिया जाता है और दुनिया का दूसरा देश जो है वो न्यूजीलैंड बन गया है, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं कि सऊदी अरब ने नेट जीरो प्रोड्यूसर फोरम में शामिल होने की घोषणा किया है। Net zero producer forum, Saudi Arab ने नेट जीरो प्रोड्यूसर फोरम में शामिल होने की घोषणा किया, जिसके तहत देश ने 2030 तक अक्षय ऊर्जा से अपनी ऊर्जा आवश्यकताओं का 50 से बावन प्रतिशत तक कम करने का लक्ष्य रखा है। ठीक है, तो तक कम करने का, तो अक्षय ऊर्जा से अपनी आवश्यकताओं को 50 से बावन प्रतिशत तक कम करने का लक्ष्य रखा है। तो किसके द्वारा, जिसके तहत ये zero net zero producer forum जलवायु परिवर्तन पर पेरिस समझौते के कार्यान्वयन का समर्थन करने हेतु चर्चा के लिए तेल और गैस उत्पादकों के लिए इस फोरम का गठन किया गया है। तो आपको पता ही पेरिस समझौता कब हुआ था, 2015 में कोप 21 था, आप लोगों ने काफ़ी अच्छा बताया था। तो उसी के तहत इसको ही ध्यान में रखते हुए तेल और गैस उत्पादकों के लिए इस फोरम का गठन किया गया। इसका उद्देश्य क्या है, व्यवहारिक शुद्ध शून्य उत्सर्जन रणनीति नेट जीरो इमिशन स्ट्रेटजी को विकसित करना है। साथ ही वृत्ताकार कार्बन अर्थव्यवस्था सर्कुलर कार्बन इकोनॉमी के दृष्टिकोण को आगे बढ़ाने का कार्य करेगा, स्वच्छ ऊर्जा के विकास को बढ़ावा देगा, कार्बन कैप्चर और स्टोरेज प्रौद्योगिकी के विकास का समर्थन करेगा। ठीक है, ये चीज़ नेट जीरो आपका नेट जीरो प्रोड्यूसर फोरम जो है, इसमें कौन शामिल होने की घोषणा की, सऊदी अरब ने। नेक्स्ट है कि गाम्बिया में, गाम्बिया ने की ट्रैकोमा मुक्त होने की घोषणा। देखिए ट्रैकोमा जो आँख संबंधी बीमारी होती है और यहाँ हाल ही में अफ्रीकी कंट्री है गाम्बिया, वहाँ पे उसने अपने आप को ट्रैकोमा मुक्त होने की घोषणा किया है। तो गाम्बिया ट्रैकोमा को ख़त्म करने वाला दूसरा अफ्रीकी देश बन गया है। ठीक है, ट्रैकोमा को ख़त्म कर दिया वहाँ पे। ट्रैकोमा देखा जाए एक जीवाणु नेत्र संक्रमण है जो आँख की पलकों को नुकसान पहुंचाता है। ट्रैकोमा अंधेपन का प्रमुख कारणों में से एक है। 2018 में इसे खत्म करने वाला घाना पहला अफ्रीकी देश बना था। इंपॉर्टेंट है फ्रेंड, ट्रैकोमा भी हाल ही में किस देश ने ट्रैकोमा मुक्त होने की घोषणा किया, गाम्बिया ने किया है और ये अफ्रीका का दूसरा देश है। इसके पहले घाना ने जो है 2018 में अपने आप को ट्रैकोमा मुक्त किया था। ट्रैकोमा देखा जाए तो एक जो कि जीवाणु नेत्र संक्रमण है, ठीक है, ये आंखों की पलकों को नुकसान पहुंचाता है और अंधापन का प्रमुख कारण भी है ट्रैकोमा। एनजीओ स्वास्थ्यकर्ताओं और स्थानीय समुदायों द्वारा चार दशकों से मौजूदा प्रयासों के बाद गाम्बिया ने ट्रैकोमा को समाप्त किया। हालांकि अभी भी 40 देश से अधिक, 40 से अधिक देश अभी भी ट्रैकोमा से प्रभावित है अफ्रीका में। भारत ने अपने आप को मुक्त कर दिया था 2017 में, तो भारत जो है वो ट्रैकोमा मुक्त है 2017 में। और अभी हाल ही में किसने किया, गाम्बिया ने किया, दूसरा अफ्रीकी देश है, पहला 2018 में घाना ने किया था। ठीक है, तो ट्रैकोमा ध्यान रखेगा, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। कौन सा है, जीवाणु नेत्र संक्रमण है ये। भारत बांग्लादेश के बीच में मिताली एक्सप्रेस का संचालन, ठीक है, मिताली एक्सप्रेस का संचालन किन दो देशों के बीच में हुआ है, भारत और बांग्लादेश के बीच में हुआ है। तो जो बांग्लादेश की राजधानी ढाका और भारत में जो पश्चिम बंगाल के न्यू जलपाईगुड़ी को आपस में जोड़ने के लिए एक नई ट्रेन का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और वहाँ की प्रधानमंत्री शेख हसीना के द्वारा मार्च 2021 में किया गया। किसको किसको जोड़ रही है मिताली एक्सप्रेस? बांग्लादेश को पश्चिमी जो बंगाल है वहाँ का जो क्षेत्र है न्यू जलपाईगुड़ी, इन दोनों को आपस में जोड़ रही है कौन? मिताली एक्सप्रेस, जिसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और साथ ही साथ बांग्लादेश के प्रधानमंत्री शेख हसीना के द्वारा। यह ट्रेन दोनों देशों के बीच में मैत्री एक्सप्रेस जो कि ढाका और कोलकाता के बीच में और बंधन एक्सप्रेस जो कि खुलना और कोलकाता के बीच के बाद तीसरी यात्री ट्रेन है जो कि सीमा पर बांग्लादेश में तिलहाटी स्टेशन के रास्ते ढाका छावनी और न्यू जलपड़ी जलपाईगुड़ी के बीच में चलेगी। देखिए ये तीसरी है, पहले देखा जाए तो मैत्री एक्सप्रेस चली थी। मैत्री एक्सप्रेस किसके बीच में चली थी? भारत बांग्लादेश के बीच में चली थी। किसको किसको जोड़ती है, किसके किसके बीच में? ढाका और कोलकाता के बीच में। वहीं बंधन एक्सप्रेस जो चली थी वो भी खुलना और कोलकाता के बीच, खुलना जो कि बांग्लादेश में है और कोलकाता के बीच में चली थी। और मैत्री एक्सप्रेस जो चली है वो ढाका और पश्चिम बंगाल के न्यू जलपाईगुड़ी के बीच में है मिताली एक्सप्रेस। तो मिताली एक्सप्रेस, मैत्री एक्सप्रेस, बंधन एक्सप्रेस, ये सब भारत और बांग्लादेश के बीच में चला है। किसको किसको जोड़ता है ये इंपॉर्टेंट है, प्रश्न ऐसे एक बार पूछा भी था, इसलिए अभी इसको बिल्कुल ध्यान रखिएगा, स्टार प्रश्न है, लिख लेना ये सारी चीज़ें। तो जो आपकी मिताली एक्सप्रेस है, जो तीसरी ट्रेन है, वो बांग्लादेश के देखा जाए चिल्हाटी स्टेशन के रास्ते जाएगी, ढाका छावनी और न्यू जलपाईगुड़ी के बीच में ये चलेगी, ठीक है। ये छः किसको किसको जोड़ रही, किसके किसके बीच में चलेगी, मिताली, मैत्री, बंधन, ये आपको पता होना चाहिए। भारत और बांग्लादेश तो सबको पता होगा, क्षेत्र विशेष जरूर याद करिएगा। नेक्स्ट है कि नॉर्वे में दुनिया का पहला शिप टनल या फिर जहाज सुरंग का निर्माण किया गया। तो जहाज सुरंग का निर्माण किस देश में किया गया है? नॉर्वे में किया गया है। तो नॉर्वे में दुनिया की पहली शिप टनल या जहाज सुरंग का निर्माण का फैसला लिया है, इंपॉर्टेंट है। इसे इंजीनियरिंग परियोजना का निर्माण, इस इंजीनियरिंग परियोजना का निर्माण 2022 में शुरू होगा, जिसे 2025-26 तक पूरा होने की उम्मीद है, ठीक है। पूरा होने की उम्मीद कब तक है? 2025-26 तक। तो विश्व का पहला देश जिसने दुनिया की पहली जो है जहाज सुरंग निर्माण करने की घोषणा की है वो है नॉर्वे है। कब तक? 2022 में काम शुरू करके 2025-26 में ख़त्म होगा। ये कितनी, चूँकि दुनिया की जो है ये शिप टनल है, जहाज सुरंग है, इसका देखिए लंबाई कितनी होगी, 1700 मीटर लंबा होगा ये, 37 मीटर की ऊंचाई होगी और 26.5 मीटर चौड़ी। इस टनल के निर्माण में लगभग 315 यूएस डॉलर से अधिक जो है इस पर लागत आएगी। इंपॉर्टेंट आपके लिए ये चीज़ है, लागत से ज़्यादा आपका वो पूछता है कि इसकी लंबाई चौड़ाई कितनी है, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। किस देश में दुनिया की पहली शिप टनल का निर्माण करने का फैसला लिया है? नॉर्वे ने लिया है। नेक्स्ट है कि सामिया सुलुहू हसन बनी तंजानिया की पहली महिला। देखिए पहली महिला बनी है इसलिए इंपॉर्टेंट है, वो भी तंजानिया की पहली महिला ये राष्ट्रपति बनी है सामिया सुलुहू हसन।
तो ये पूर्वी अफ्रीका का देश है तंजानिया, और ये देखा जाए तो सामिया सुलू हसन जो है ये पूर्वी अफ्रीकी देश तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। Most important Samia Suluhu Hassan पूर्वी अफ्रीका देश तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जॉन मगुफुली के निधन के बाद सामिया ने राष्ट्राध्यक्ष के तौर पर शपथ लिया, ठीक है। तो सामिया सुलू हसन पूर्वी अफ्रीकी देश तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति। देश के संविधान के अनुसार 2025 में अगले चुनाव तक सुलू हसन देश की सर्वोच्च पद पर आसीन रहेंगी। वह स्थानीय सरकार से लेकर के नेशनल असेंबली में कार्यरत रह चुकी हैं और अब अभी तक सामिया हसन देश की उपराष्ट्रपति थी, ठीक है। तो सामिया हसन, सामिया सुलू हसन तंजानिया की पहली महिला राष्ट्रपति, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कि यूएस बना भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश। तेल आपूर्तिकर्ता देश यूएस बन गया है अब भारत का दूसरा सबसे बड़ा। तो संयुक्त अरब संयुक्त राज्य अमेरिका सऊदी अरब को पीछे छोड़ दिया है और भारत का दूसरा सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश बन गया। तो पहले देखिए दूसरे नंबर पे था तेल आपूर्तिकर्ता देशों में दूसरे नंबर पे सऊदी अरब था, जिसको पीछे किसने छोड़ दिया, संयुक्त राज्य अमेरिका ने। और दूसरा आपूर्तिकर्ता देश तेल का बन गया है वो ये बन गया है यूएस से बन गया है भारत के लिए। पहला देखिए इराक है, ठीक है, इराक जो है भारत का सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश है। तो पहले इराक हो गया, फिर उसके बाद यूएस हो गया, अब तीसरे पे देखा जाए तो सऊदी अरब हो गया, ठीक है, ये तीसरे स्थान पे हो गया। तेल की आपूर्ति में यह परिवर्तन अमेरिकी कच्चे तेल की कम मांग से प्रेरित होकर के सऊदी के स्वैच्छिक अतिरिक्त एक मिलियन पीडीपी उत्पादन कटौती के साथ हुआ। उसने कटौती कर दिया था। तो यहाँ पे चूंकि हमारे यहाँ तो मांग काफ़ी ज़्यादा रहती है, उसके बाद देखा जाए तो संयुक्त राज्य अमेरिका ने हमारे यहाँ आपूर्ति काफ़ी बढ़ा दी। तो उसको देखने देखते हुए तीसरा जो है आपूर्तिकर्ता देश हो गया कौन, आपका संयुक्त राज्य अमेरिका। ये सीक्वेंस पूछ सकता है, इराक पहले पे है, दूसरे पे यूएसए हो गया और तीसरे पे सऊदी अरब हो गया। बहुत इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है अमेरिका राष्ट्रपति जो बिडेन द्वारा ग्रीन कार्ड। देखिए ग्रीन वीजा इंपॉर्टेंट था यूएई के द्वारा और ग्रीन कार्ड जो है वो यूएसए के द्वारा। कंफ्यूज मत होना green card and green visa में। तो राष्ट्रपति जो है अमेरिकी राष्ट्रपति जो बिडेन द्वारा ग्रीन कार्ड पर प्रतिबंध रद्द। ये देखिए ग्रीन कार्ड पर प्रतिबंध लगाया गया था पूर्व प्रधान पूर्व राष्ट्रपति देखा जाए तो उनके द्वारा लगाया गया, डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा लगाया गया था। अब उस प्रतिबंध को रद्द कर दिया गया है वर्तमान के राष्ट्रपति जो बिडेन के द्वारा। और अमेरिका के नए राष्ट्रपति बने जो बिडेन ने ग्रीन कार्ड एप्लीकेशन और कुछ किस्म के वीज़ा को फ्रीज करने के पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के फैसले को रद्द कर दिया है। राष्ट्रपति ट्रंप ने नए अप्रवासियों के लिए ग्रीन कार्ड जारी करने पर प्रतिबंध लगा था। इन्होंने नए जो अप्रवासी जो नए अप्रवासी आ रहे हैं उन पे जो ग्रीन कार्ड जारी किया जाता था, ग्रीन कार्ड फ्रेंड इनको जारी किया जाता था, जो अमेरिका में जाकर के व्यवसाय अपना का रोजगार करना चाहते थे, वर्क करना चाहते थे, उनको ग्रीन कार्ड जारी किया जाता था अमेरिका की तरफ से। तो जो नए प्रवासी आ रहे हैं, जो पहले से पढ़े उनको छोड़ो, लेकिन जो नए प्रवासी आ रहे हैं उनके उनको प्रतिबंधित कर दिया गया था, उनके कार्ड को जारी करने का प्रतिबंधित कर दिया गया था ट्रंप सरकार के द्वारा, जिसमें H one B, H four, H two B, L M, एल वन और जे श्रेणी के कुशल श्रमिकों, प्रबंधकों के लिए अस्थायी कार्य वीजा भी रोक दिए गए थे। व्हाइट हाउस द्वारा एक कानून की पेश किया गया था जो अमेरिका में रहने वाले लगभग 11 मिलियन अनिर्दिष्ट प्रवासियों को अप्रवासियों को नागरिकता हासिल करने के लिए आठ वर्ष की अवधि प्रदान करता है, ठीक। तो ग्रीन कार्ड ध्यान रखिएगा, अमेरिका से संबंधित है। नेक्स्ट है, सऊदी अरब ने महिलाओं को सेना में शामिल होने की मिली अनुमति। देखिए सऊदी अरब कितने बड़े फैसले ले रहा है। एक तो महिलाओं को हज यात्रा पे किसी भी पुरुष अभिभावक के साथ जाने की आवश्यकता नहीं, अगर नहीं है कोई पुरुष अभिभावक तो अकेले भी जा सकती है, सऊदी अरब ने फैसला लिया। इसी के साथ सऊदी अरब ने वहाँ पे कार चलाने की भी अनुमति दी है। वहाँ पे महिलाएं जो है सेना में शामिल भी अब हो सकती हैं सऊदी अरब की महिलाएं। तो सऊदी अरब की सरकार द्वारा महिलाओं को अधिकार देने की कड़ी कड़ी में घोषणा की है कि देश की महिलाओं अब सेना में तीनों अंग जो कि आर्मी, एयरफोर्स और नेवी में शामिल हो सकती है। बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन है ये, इंपॉर्टेंट है कि हाल ही में किस अरब देश ने अपनी महिलाओं को सेना में शामिल होने की अनुमति दिया है, सऊदी अरब। सऊदी अरब अगर महिलाओं से संबंधित जो डिसीजन आजकल लिया जा रहा है सऊदी अरब में बड़ी तेज़ी से लिया जा रहा है। माना जा रहा है कि सऊदी अरब ने यह कदम प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के विजन थर्टी के तहत उठाया गया। तो विजन थर्टी किस देश से संबंधित है ये देखा जाए तो वहाँ के जो वर्तमान में प्रिंस हैं जिनका नाम है मोहम्मद बिन सलमान के विजन थर्टी के तहत उठाया गया। सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान महिलाओं को विभिन्न क्षेत्रों में आगे बढ़ाने के सुधारों को अंजाम दे रहे हैं। इससे पूर्व यहाँ के पहली बार महिलाओं को ड्राइविंग का भी अधिकार दिया गया। तो ये काफ़ी इनकी जो विचारधारा है महिलाओं के प्रति काफ़ी उदार है। जो वहाँ के प्रिंस है मोहम्मद बिन सलमान इंपॉर्टेंट है। उनका उन्होंने एक विज़न बनाया 2030, उस विज़न के तहत महिलाओं को कई अधिकार दिए जा रहे हैं, जिसमें से कि हमने बताया आपको कि ड्राइविंग का ड्राइविंग का अधिकार दिया गया, उनको सेनाओं के तीनों जो विंग्स है उसमें शामिल होने का अधिकार दिया गया। इसी के साथ साथ वो हज यात्रा पे भी जा सकती हैं बिना पुरुष अभिभावक के। तो लगातार सऊदी अरब महिलाओं से संबंधित जो है अधिकारों के बारे में विचार कर रहा है, उनको अधिकार दे रहा है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है पेरिस जलवायु समझौते में फिर से शामिल हुआ अमेरिका, जो कि पेरिस जल जो जलवायु समझौता था उससे डोनाल्ड ट्रंप जो थे वो अपने अमेरिका को बाहर कर दिए थे, अब फिर से शामिल हो गया है अमेरिका। तो पेरिस जलवायु जो है, अमेरिका जो है पेरिस जलवायु समझौते से अलग होने के कुछ महीने बाद एक बार फिर से आधिकारिक तौर पर इसमें शामिल हो गया है। पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने पिछले साल नवंबर में अमेरिका को औपचारिक रूप से पेरिस जलवायु समझौते से खुद से अलग कर दिया था। समझौते का उद्देश्य क्या है? वैश्विक ग्रीन हाउस उत्सर्जन को काफ़ी हद तक कम करना और ग्यारहवीं सदी में वैश्विक तापमान को पूर्व औद्योगिक स्तर से, ठीक है, पूर्व औद्योगिक स्तर से दो डिग्री सेल्सियस कम रखा जा सके, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है? जो वैश्विक ग्रीन हाउस उत्सर्जन है, ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन को कम करना पेरिस समझौते के अंतर्गत, और इसी के साथ साथ इक्कीस सदी में वैश्विक तापमान वृद्धि को पूर्व औद्योगिक स्तर, जो पूर्व औद्योगिक स्तर था, इंडस्ट्रियल जो फेज था, उससे पहले के दो डिग्री सेल्सियस तक सीमित करना या फिर डेढ़ डिग्री सेल्सियस तक सीमित करना या कम करना शामिल था। ठीक है, चूंकि पेरिस समझौता एक बाध्यकारी समझौता और अमेरिका ने इसको हटा दिया था। कोप ट्वेंटी वन संबंधित है, ध्यान रखिएगा, बार बार रिपीट कर रही हूँ, ऐसी चीज़ें बनती हैं। नेक्स्ट है कि एफ ए टी एफ यानी कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान का स्थान कायम। पाकिस्तान को कुछ चेतावनी दी गई थी, उसको सुधारने के लिए एक मौका दिया गया था, उसको ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया था कि भाई सुधर जाओ, ग्रे लिस्ट से हटा दिए जाओगे, लेकिन पाकिस्तान अपने रवैये से का काफ़ी ज़्यादा सुधरता नहीं है, अपना रवैया बदलने का नाम नहीं लेता है, जिससे एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट में अभी भी वो कायम है। तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की पेरिस में हुई बैठक, पाकिस्तान को फिर से सहमति जताई गई है। इस बैठक में पाकिस्तान को फिर से इस लिस्ट में कायम होने की जो है सहमति जताई। यह फैसला पाकिस्तान द्वारा आतंकवादी गतिविधियों पर लगाम लगाने, आर्थिक अपराध को रोकने हेतु तो एक प्रभावी तंत्र विकसित करने में नाकाम रहने के लिए लिया गया है। ग्रे लिस्ट में बने रहने का मतलब है कि पाकिस्तान को अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं से किसी भी तरह की आर्थिक सहायता नहीं मिलेगी, क्योंकि अगर उसको आर्थिक सहायता करोगे तो वो उस अर्थ का यानी कि उस पैसे का, उस सहायता का आतंकवादी गतिविधियों को बढ़ावा देने में भूमिका कर निभाएगा, आतंकवादी गतिविधियों को बढ़ावा देगा। एफ ए टी एफ का कहना है कि पाकिस्तान के लिए बनाई गई सत्रह सूत्री कार्यवाही योजना को वो पूरी तरीके से लागू करने में विफल रहा, खासकर वह रणनीतिक रूप से अहम कमियों से निपटने में असफल रहा। चूँकि कुछ सत्ताईस सूत्री कार्यवाही योजना बनाई गई थी कि तुमको मतलब एक तरीके से पाकिस्तान को कि ये ये चीज़ें आपको करनी है, जिसको करने में, जिसको क्रियान्वित करने में पाकिस्तान जो है असफल रहा। और फिर एफ ए टी एफ की जो पेरिस में मीटिंग हुई उसमें ये डिसीजन लिया गया कि पाकिस्तान को अभी भी ग्रे लिस्ट में रखा जाएगा और इसी के साथ साथ उसको जो अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक सहायता मिलती थी अब उसको अभी भी रोक लगी रहेगी। तो अभी पाकिस्तान जो है सुधरने वाला नहीं है। जो बाइडन देख लीजिए फोर्टी सिक्सवें राष्ट्रपति बने हैं। इंपॉर्टेंट ये है कि जो बाइडन सबको पता है अमेरिका के नए राष्ट्रपति बने हैं। डोनाल्ड ट्रंप को, ये डोनाल्ड ट्रंप की पराजय के बाद नए राष्ट्रपति जो बाइडन, मैटर करता है कि कौन उनका जो नंबर है, जो चौथे नंबर के बने हैं, तो ये फोर्टी सिक्सवें छियालीसवें नंबर के राष्ट्रपति हैं ये जो बाइडन। तो डेमोक्रेटिक पार्टी के हैं ये, ठीक है, वो रिपब्लिक पार्टी के थे। देखा जाए कौन आपके डोनाल्ड ट्रंप, ये डेमोक्रेटिक पार्टी के जो बाइडन हैं। इन्होंने जनवरी दो हज़ार इक्कीस में संयुक्त राज्य अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति के तौर पर इन्होंने शपथ लिया। इसी के साथ साथ देखिए कमला हैरिस जो है देश की पहली महिला उपराष्ट्रपति, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, पहली महिला उपराष्ट्रपति बनी है वहाँ पे अमेरिका में कमला हैरिस बनी है।
वो देश की 49वें उपराष्ट्रपति, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए, छियालीसवें राष्ट्रपति बने हैं और 49वें नंबर के उपराष्ट्रपति बनी है, जो कि पहली महिला राष्ट्रपति बनी है कमला हैरिस। ये इसलिए आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो बाइडेन अमेरिकी इतिहास में पंद्रहवें ऐसे उपराष्ट्रपति हैं जो राष्ट्रपति पद पर पहुँचे हैं। तो ये पंद्रहवें, अभी भी कई जो इसके पहले भी चौदह उपराष्ट्रपति ऐसे थे जिन्होंने राष्ट्रपति तक बनने तक का सफ़र तय किया था और अब पंद्रहवें ऐसे राष्ट्रपति जो बाइडेन बने हैं जो कि इसके पहले ही उपराष्ट्रपति भी हुआ करते थे, ठीक है। उनतीस वर्ष की उम्र में सीनेट में शामिल होकर के सबसे कम उम्र के सीनेटर बनने वाले बाइडेन 2008 2008 से 2016 तक ओबामा प्रशासन में बतौर उपराष्ट्रपति थे। इंपॉर्टेंट आपके लिए ये है कमला हैरिस, क्योंकि वहाँ की पहली महिला उपराष्ट्रपति बनी है, 49वें नंबर की ये उपराष्ट्रपति हैं और 46 सैंतालीसवें नंबर के राष्ट्रपति कौन बने हैं आपके? जो बाइडेन बने हैं। ये आपके डेमोक्रेटिक पार्टी से हैं और इसी के साथ साथ ये पंद्रहवें ऐसे उपराष्ट्रपति हैं जो कि पहले पहले ऐसे पंद्रहवें राष्ट्रपति जो कि पहले उपराष्ट्रपति बन चुके थे, ठीक है, जो कि पंद्रहवें उपराष्ट्रपति हैं जो कि ये राष्ट्रपति तक का सफ़र इन्होंने तय किया है। नेक्स्ट है कि सिंगापुर के स्ट्रीट फूड यूनेस्को की विरासत सूची में शामिल हुआ है। ये स्ट्रीट फूड जो है वो यूनेस्को की विरासत सूची में, तो ये पूछ सकता है कि स्ट्रीट फूड जो है अभी हाल ही में यूनेस्को की विरासत सूची में शामिल किया गया है, वो किस देश से संबंधित है? सिंगापुर से संबंधित है। सिंगापुर के स्ट्रीट फूड को मान्यता की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की यूनेस्को सूची में जोड़ा गया है। देश की यह हॉकर संस्कृति उन विक्रेताओं के समुदाय को संदर्भित करती है जो पूरे देश में 114 हॉकर केंद्र में भोजन पकाते या बेचते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है न्यूजीलैंड ने की जलवायु आपातकाल की घोषणा, ठीक है। किस देश के द्वारा जलवायु आपातकाल की घोषणा किया गया? न्यूजीलैंड के द्वारा किया गया। तो न्यूजीलैंड ने दिसंबर 2020 में जलवायु आपातकाल की घोषणा किया। जलवायु आपातकाल की घोषणा एक अंतर सरकारी पैनल के जलवायु परिवर्तन के निष्कर्षों पर आधारित था। क्यों किया? इस घोषणा में विनाशकारी प्रभाव लिखित है जो कि अस्थिर जलवायु के साथ ही प्रजातियों की गिरावट की संभावना को दर्शाती है। घोषणा के तहत देखा जाए तो न्यूजीलैंड की सरकार ने सार्वजनिक क्षेत्र में 2025 से कार्बन तटस्थ, कार्बन न्यूट्रल होने का वादा किया है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि वहाँ पे सार्वजनिक क्षेत्र में न्यूजीलैंड की सरकार ने कब तक कार्बन तटस्थ या कार्बन न्यूट्रल होने का वादा किया है? 2025 तक किया है। इसके साथ ही न्यूजीलैंड, जापान, कनाडा, फ्रांस और ब्रिटेन सहित 32 अन्य देशों में शामिल हो गया है जिन्होंने अपने देश में जलवायु आपातकाल की घोषणा की है। तो जलवायु आपातकाल का भी हाल ही में किस देश के द्वारा घोषणा किया गया है? न्यूजीलैंड के द्वारा घोषणा किया गया है और ये बत्तीस उन देशों में शामिल हो गया है जिसने इसके, जिसने जलवायु परिवर्तन, जलवायु घोषणा का जो है, जलवायु आपातकाल की घोषणा किया था। इसके पहले भी अन्य देशों के, कुछ देशों के द्वारा किया गया था जिसमें जापान हो गया, कनाडा हो गया, फ्रांस हो गया, ब्रिटेन, ये लोग शामिल थे। और अभी जलवायु मंत्रालय किसके द्वारा बनाया गया था फ्रेंड? ये ग्रीस के द्वारा जलवायु मंत्रालय की भी स्थापना की गई, वो भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा ग्रीस, ठीक है।
नेक्स्ट है, यूएई में शराब की खपत और विवाहित जोड़े के लिव इन पर इस्लामी कानून ने दी छूट। इस्लामी कानून में दी छूट, देख लीजिए, शराब की खपत और विवाहित जोड़े के लिव इन पर इस्लामी कानून में दी गई खपत यूएई दी गई जो है छूट दी गई है, यूएई में दी गई है। संयुक्त अरब अमीरात ने देश को इस्लामी व्यक्तिगत कानून, इस्लामिक पर्सनल लॉज में एक बड़ी छूट देने की घोषणा की, जिसमें ऐसी विभिन्न गतिविधियों को अनु, अनुमोद, अनुमति दी गई है जिन्होंने पहले प्रतिबंधित किया गया था। ठीक है, तो कुछ ऐसी गतिविधियां थी जिनको पहले प्रतिबंधित कर दिया गया था, उनको यूएई के द्वारा फिर से क्या किया गया है, अनुमति अनुमति प्रदान की गई है। जिसके अंतर्गत देखा जाए तो इसमें शराब प्रतिबंधों को ढील करना, वहाँ पे शराब जो थी वहाँ के खपत को जो थी प्रतिबंधित किया गया था उसमें ढील किया जाएगा, उनको छूट दी जाएगी, और जो अविवाहित जोड़ों को एक साथ रहने की अनुमति देने के एक साथ अनुमति देने के साथ ही समान रक्षा हेतु ऑनर किलिंग को अपराध मानने की अनुमति दी गई है। तो ध्यान रखिएगा वहाँ पे आप शराब प्रतिबंध पर ढील करना कहाँ पे यूएई में, और साथ साथ जो लिव इन रिलेशन में जो लोग रहते हैं, जो विवाह के पूर्व ही एक साथ रहते हैं जोड़े, वहाँ पे अनुमति दे दी गई है एक तरीके से यूएई में। और इसी के साथ जो सम्मान रक्षा, जो ऑनर किलिंग को वहाँ पे अपराध घोषित किया गया है यूएई में, तो ठीक ध्यान रखिएगा ऑनर किलिंग को अपराध घोषित करने वाला अरब नेशन यूएई है। साथ ही साथ लिव इन रिलेशन को अनुमति देने वाला यूएई है, और साथ ही साथ जो वहाँ पे शराब पे जो प्रतिबंध लगा था उसको भी छूट देने वाला यूएई है भी। नेक्स्ट है, बांग्लादेश में रेप के मामलों में मृत्युदंड संबंधी अध्यादेश को मंजूरी। इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि हमें हाल ही में भारत का कौन सा पड़ोसी देश है जिसने मृत्युदंड पर सॉरी जिसने रेप पर मृत्युदंड के लिए अध्यादेश जारी किया है, वो है बांग्लादेश, और अध्यादेश को मंजूरी दिया है। तो बांग्लादेश के जो राष्ट्रपति हैं अब्दुल हमीद द्वारा बलात्कार के मामलों में अधिकतम सजा बढ़ाकर मृत्युदंड करने संबंधी अध्यादेश को मंजूरी प्रदान किया है। बांग्लादेश में अब तक ऐसे मामलों में अधिकतम सजा उम्र कैद थी, चूँकि वहाँ पे जो रेप के मामले काफ़ी ज़्यादा दर्ज होने लगे थे, इसी को ध्यान में रखते हुए वहाँ के यानी कि बांग्लादेश के जो राष्ट्रपति हैं जिनका नाम है अब्दुल हामिद, उन्होंने इस अपराध को कम करने के लिए, ये जो घटना घटित हो रही थी उसको नियंत्रित करने के लिए, जो कि नियंत्रित करने के लिए जो रेप के केस में जो उम्र कैद की सज़ा थी उसको बढ़ा दिया और डायरेक्ट मृत्युदंड को सज़ा बदल दिया, उसके लिए अध्यादेश जारी किया। तो मृत्युदंड, रेप के लिए मृत्युदंड का अध्यादेश पारित करने वाला जो देश बना वो बांग्लादेश है। और बीते साल बांग्लादेश में ऐसी घटनाओं में वृद्धि को लेकर के देश भर में विरोध प्रदर्शन हुए थे। ठीक है, तो यहाँ के देखिए राष्ट्रपति कौन है बांग्लादेश के, अब्दुल हमीद हैं, और शेख हसीना यहाँ की प्रधानमंत्री हैं। ठीक है, तो फ्रेंड इस तरीके से था हमारा इंटरनेशनल रिलेशन से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। कुछ पॉइंट छूटे रहेंगे, हम उसको नेक्स्ट लेक्चर में भी कवर कर लेंगे। तो अब आपका मैराथन क्लास इसी तरह हम एक एक करके अब नेक्स्ट जो है वो हम स्पोर्ट्स से संबंधित जो न्यूज़ है वो डिस्कस कर लेंगे, फिर साइंस एंड टेक से संबंधित न्यूज़ है वो डिस्कस कर लेंगे, फिर राष्ट्रीय जितने भी घटनाक्रम हैं उनको एक एक करके हम डिस्कस कर लेंगे। इससे हमारा जो है सारी चीज़ें जो इंपॉर्टेंट है करंट अफेयर से रिलेटेड हमारे सारे कवर हो जाएंगे। इसी के साथ साथ मैं सोच रही हूँ कि जीएस सेगमेंट से भी संबंधित, जैसे कि जीएस हो गया, जैसे कि एंशिएंट हो गया, मेडाइवल हो गया, हिस्ट्री और मॉडर्न हो गया, जितने भी जो प्रीवियस ईयर्स में प्रश्न आए थे उनको एक एक करके हम थोड़ा सा एक थोड़ा थोड़ा रिवीजन कर लेंगे। तो इससे हमारा सारा जो है ट्वेंटी फोर्थ के EXAM के पहले ही, जो PCS का EXAM होने वाला है उसके पहले ही सारी चीज़ें हमारी रिवीजन हो जाएंगी। तो फ्रेंड, सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक करना नहीं भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और इसका जो PDF है वो डिकोड के टेलीग्राम ग्रुप पे आपको मिल जाएगा, वहाँ आप ज्वाइन कर लीजिए। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए bye, have good have a good day, stay safe and stay happy.